Hello friends, this is Manoj Shukla. स्वागत करता हूं आप सभी का मेरे चैनल जिसका नाम है GAYATRI education classes। और सभी को इस नव वर्ष की ढेरों शुभकामनाएं, है ना। आप सभी का ये वर्ष बहुत अच्छा जाए। वैसे भी कोरोना देख देख करके आप थक गए हो, तो ठीक है दोस्तों, अभी इस नए साल में मैं आपके लिए क्या लेकर के आया हूं, बिल्कुल कोर्स जो है हमारा इंग्लिश का। और आज हमारा जो टॉपिक है वो है active and passive voice. जैसे कि आप सभी जानते हैं कि सीजीएल में active passive voice बहुत सारे क्वेश्चंस रहने वाले ही हैं, नरेशंस के बहुत सारे क्वेश्चंस रहने वाले ही हैं, है ना। और आपका एमपीएसआई भी अब आ ही रहा है, कभी भी आ सकता है, तो आपको उसमें भी इसकी जरूरत पड़ेगी। तो ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसमें बिना टाइम गंवाए active passive voice को। और एक इन्फॉर्मेशन मैं आपको और देना चाहूंगा कि ये पूरा कंप्लीट वीडियो होगा, इसमें आपको active and passive voice complete मिलेगा, पूरा बेसिक से लेकर के हाई लेवल तक का। तो बस आपको इसे देखना है, समझना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं सबसे पहले कुछ बेसिक चीजों की जो सबसे इंपॉर्टेंट है आपको Active Passive अगर समझना है और आना है तो। क्लियर है गाइस? चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, हमें क्या-क्या चीजें ध्यान रखनी है active voice, active passive voice में, उसको ध्यान सुनेंगे। नंबर वन पॉइंट, आपको कभी भी किसी सेंटेंस में एस लिखा मिल जाए, मैं ध्यान सुनना भी है ना, एस हो चाहे ई एस हो, चाहे उस सेंटेंस में लिखा हो डू या फिर लिखा हो डज, ठीक है। मैंने एक बात आपसे ये कही, एस ई एस डू या डज, ये किसी सेंटेंस में आएगा। अब ये एस या ई एस क्या होता है ये अभी मैं आपको बताने वाला हूं, इसलिए घबराओ नहीं। डू और डज तो पहचानते ही हो ना, इतना तो आप पहचानते होंगे। ये एक वर्ब होती है दोनों की दोनों, ये किसी सेंटेंस में आपको मिलेंगी। अब होगा क्या, आपसे ये कहा जाएगा कि भैया ये है Active, क्या है ये, ये है Active, और बनाइए इसका Passive, आपको इसका Passive बनाना है। तो जब आप Passive की तरफ जाएंगे तो इन चीजों का क्या होगा, इनको क्या करना पड़ेगा, इनको आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा। ये बदल जाएंगे, अपना रूप बदल लेंगे, या तो ये बन जाएंगे इज, या तो ये बन जाएंगे एम, या तो ये बन जाएंगे आर। क्लियर हुआ गाइस? और मान लो कि अब आपसे कहा गया कि यही आपका Active है, है ना। अब किसने बोल दिया, अब क्वेश्चन में आपको इज एम आर लिखा मिल रहा है, अब डू और डज नहीं मिला, अब इज एम और आर मिला और कहा गया कि भैया यही Active है, अब बनाओ इसका भी Passive। क्लियर हो गया भाई? तो अब इसका कैसे Passive बनाएंगे? इसका जब Passive बनाओगे तो ये तो रहेंगे ही रहेंगे, इसमें इज भी होगा, एम भी होगा और आर भी होगा, लेकिन अकेला नहीं होगा। इसमें Passive बनाने के लिए इसमें एक चीज जोड़नी पड़ेगी और उसे कहते हैं बीइंग। क्या बोलते हैं उसे? बीइंग कहते हैं। रिपीट करता हूं, एस ई एस हुआ या डू या डज हुआ। एस ई एस क्या होता है वो भी सुन लो, नहीं तो रह जाओगे आप लोग। देखो एस और ई एस जितने मैंने लिखा है ना, ये पहला डब्बा, इसे कहते हैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। और वर्ब की जो फर्स्ट फॉर्म होती है ये पहचान किसकी होती है दोस्तों? प्रेजेंट टेंस की होती है, मतलब ये प्रेजेंट है। क्लियर है? अब करना क्या है बहुत ध्यान से देखेंगे। एस ई एस कैसे मालूम चलता है? आपने सुना होगा कि वर्ब की कई सारी फॉर्म होती है। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है, वर्ब की सेकंड फॉर्म होती है, वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है और वर्ब की फोर्थ फॉर्म होती है। जैसे मान लो मैं यहां पे लिख दूं वॉक, ठीक है। और यहाँ पर मुझे क्या लिखना पड़ेगा, अब आपको पता है इसी में लिखना पड़ेगा मुझे वॉक्ड, ईडी लगा दिया, देखो मैंने ईडी लगा दिया तो सेकंड फॉर्म बन गया। ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म पहचान होती है प्रेजेंट टेंस की, तो वर्ब की सेकंड फॉर्म पहचान होती है पास्ट की। वर्ब की थर्ड फॉर्म का मतलब होता है कि जब आप इसे परफेक्ट नाम के सेंटेंस के साथ यूज करते हैं, ठीक है। और आपके इस फोर्थ फॉर्म का मतलब होता है कंटिन्यूअस, है ना, ये कंटिन्यूअस है, मतलब क्या है इसमें, इसमें आईएनजी है, वर्ब की आईएनजी फॉर्म। तो अपन लिख देते हैं परफेक्ट में भी वॉक्ड को वॉक्ड ही लिखोगे, ईडी ही लगाओगे, यानी कि वॉक के सेकंड और थर्ड में बिल्कुल सेम रहता है वो। फोर्थ फॉर्म में आईएनजी लगाना है, आपको पता है क्या लिखना पड़ेगा अब आपको, वॉकिंग, आईएनजी लगा दिया आपने, ये फोर्थ फॉर्म हो गई। इसमें एक शब्द और मिसिंग है, वो कौन सा है, वो है वॉक्स, एस लगा हुआ, ये भी तो होता है। तो ये कहां आता है, ये भी तो फर्स्ट फॉर्म में ही आता है। अरे तो सर अब तो फर्स्ट फॉर्म में दो चीजें दिख रही है, एक वॉक भी दिख रहा है बिना एस वाला और एक ये भी दिख रहा है जिसमें एस लगा हुआ है, और ये दोनों के दोनों ही अगर फर्स्ट फॉर्म है तो मान लो हमें किसी सेंटेंस में फर्स्ट फॉर्म की रिक्वायरमेंट है और हमें ऑप्शन में एक में दे दिया जाए वॉक और बी ऑप्शन में दे दिया जाए हमें वॉक्स, तो हम कैसे पता करेंगे, क्योंकि ये तो दोनों ही फर्स्ट है और हमसे कहा गया है यहाँ पे भैया एक फिल इन द ब्लैंक्स है और वहां पे आपको फर्स्ट ही भरना है, तो ये भी तो फर्स्ट है, ये भी तो फर्स्ट है, तो, तो हम अटक गए। नहीं दोस्तों, इनमें अंतर क्या होता है, देखिए वर्ब की एक खासियत होती है, वर्ब में जब आप एस लगाते हो, यहां ध्यान से देख लो, जब आप उसमें प्लस लिख रहा हूं मैं ना, प्लस एस करते हो तो वो वर्ब जिसमें एस लगा हुआ है वो सिंगुलर होती है, और वो वर्ब जिसमें से आप एस को हटाते हो, ये माइनस लिख दिया मैंने, है ना, आपने हटा दिया, आप नहीं लगा रहे हो एस, तो उसे अपन प्लूरल कहते हैं। क्लियर है? अगर वर्ब में एस ना हो तो वो प्लूरल है, है ना, उसमें नहीं है एस तो वो प्लूरल है, अगर उसमें है एस तो वो सिंगुलर है। तो अब आपको क्या मालूम करना पड़ेगा भैया, फर्स्ट फॉर्म तो ये दोनों ही होती है, बस फर्क ये है कि वॉक बिना एस वाला प्लूरल हो गया क्योंकि उसमें एस नहीं है, और इसमें जिसमें एस है वो हो गया आपका सिंगुलर। तो हमें क्या पता करना पड़ेगा, अब ये पता करने से पहले एक चीज और सुन लो मेरी, आप आपको हमेशा सेंटेंस को सॉल्व करना है तो हमेशा आप वर्ब ढूंढ लो, वर्ब से इस तरफ जो भी लिखा मिलता है वो होता है सब्जेक्ट, और उस तरफ जो भी लिखा होता है वो होता है ऑब्जेक्ट। ये क्लियर हो गया आपको। अब ध्यान से देखिएगा, एग्रीमेंट जो हुआ है, एक और चैप्टर पढ़ते हैं हम एग्रीमेंट वाला, वो कभी भी वर्ब और ऑब्जेक्ट के बीच में नहीं हुआ है, वो हमेशा हुआ है सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में एग्रीमेंट। एग्रीमेंट किस बात का है दोस्तों? एग्रीमेंट इस बात का है कि जैसा सब्जेक्ट होगा उस सेंटेंस में वैसा ही उसका वर्ब होगा। इस लाइन का मतलब ये होता है कि अगर सब्जेक्ट सिंगुलर हुआ तो उसकी वर्ब भी वैसी ही आएगी, तो फिर वर्ब को भी कैसा होना पड़ेगा, सिंगुलर। और वर्ब जब सिंगुलर होती है तो उसमें क्या लगता है, उसमें एस लगता है। लेकिन अगर सब्जेक्ट हमारा हुआ प्लूरल तो फिर हमारी वर्ब भी कैसी होनी चाहिए, प्लूरल होनी चाहिए। और जब वर्ब प्लूरल होती है तो उसमें से एस हटता है। ये बात क्लियर हुई दोस्तों, है ना। ये मैंने बहुत सारी पॉइंट आपके लिए लिखा है, तो आप चाहे तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, और आप, मैं थोड़ा सा हट गया हूं, है ना, तो आप उसको देख करके समझ लो।
अच्छा, अब मैंने आपको इतनी सारी चीजें बताई तो मैंने आपको यही समझाने के लिए बताया कि एस और ई एस वाला मामला क्या है। तो आपको दिख रहा है ये एस क्या लगा हुआ है। अब चाहे एस लगाओ चाहे नहीं लगाओ, दोनों ही हाल में कौन सी फॉर्म रही है, फर्स्ट फॉर्म ही रही है। क्या आपको अंतर मालूम चल गया? अब आप क्या वॉक चुन पाएंगे और वॉक्स चुन पाएंगे? बिल्कुल। मान लो मैं यहां पर ही लिख देता, सेंटेंस में आगे ही लिखा हुआ है, हमें यहाँ पे वर्ब चुनना है, तो वर्ब से इधर चले आए, इधर ही सब्जेक्ट है, हमने सब्जेक्ट में देखा सिंगुलर है तो हमारी वर्ब भी सिंगुलर चाहिए, तो हमें वो वाली चुनना पड़ेगा वर्ब जिस सिंगुलर वर्ब हो, और सिंगुलर वर्ब तब होती है जब उसमें एस लगता है, मतलब आंसर क्या हो जाएगा, he walks, he walks. Suppose करो कि यहां पर ही की जगह पर लिखा होता दे और हमसे कहा होता बताने के लिए, तो दे प्लूरल है तो फिर इसकी वर्ब भी प्लूरल चाहिए, और प्लूरल वर्ब कब होती है जब उसमें एस नहीं होता, यानी आंसर हो जाता है वॉक, यानी कि दे वॉक। तो क्या बोलते हैं, he walks they walk. Clear हो गया दोस्तों? तो ये कुछ बातें थी जो एस और ई एस से रिलेटेड थी। अब आपने अभी एस लगाना सीखा है, सर ये ई एस कहां लगता है? ई एस दिख रहा है यहां, देखिए, यहां देखिए, यहीं पे देख लीजिए, डू देखा आपने, डू भी तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही है और डज भी तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, तभी तो मैंने पूरे डब्बे के ऊपर ही लिख के रखा हुआ है फर्स्ट फॉर्म, क्योंकि ये प्रेजेंट है। तो अंतर कैसे मालूम चलता है? आप देख रहे हो अगर ये दोनों फर्स्ट फॉर्म है तो मतलब कुछ तो गड़बड़ होगी, कुछ तो अंतर होगा। बनी बात है दोस्तों, मैंने क्या कहा था, जब भी वर्ब में आप एस या ई एस लगाओगे, ये देखो एस या ई एस दिख रहा है अलग से लगा हुआ डज में, इसका मतलब ये वर्ब कैसी वाली है, ये सिंगुलर है। और जब आप इसमें से ई एस हटाते हो, चाहे आप ई एस हटा दो चाहे आप एस हटा दो, वो चीज वो भी फर्स्ट फॉर्म है, लेकिन वो कैसी वर्ब हो गई है, वो प्लूरल हो गई है। अब सपोज करो मैं आपसे फिर से पूछूं कि अगर मैं यहाँ पे ही लिखूं आगे तो आप क्या बोलोगे, ही डू बोलोगे कि ही डज बोलोगे? आप ही डज बोलोगे। क्यों? क्योंकि ही सिंगुलर है तो उसकी वर्ब भी सिंगुलर होनी चाहिए, और वर्ब सिंगुलर तभी होती है जब उसमें एस या ई एस लगा होता है। अगर उसमें एस या ई एस नहीं लगा है तो वो वर्ब हमेशा प्लूरल होती है। तो सपोज करो अब मैं यहां पे दे लिख दूं, अगर मैंने दे लिख दिया तो अब आपका आंसर क्या हो जाएगा, दे डू, लेकिन he does, she does, you, you do, I do, I does नहीं होता, यू डज नहीं होता। क्यों? क्योंकि यू और आई भले ही आपको सिंगुलर की तरह लगते हैं, लेकिन ये हमेशा अपने बगल में प्लूरल वर्ब लेते हैं। ये जो हेल्पिंग वर्ब होती है वो हमेशा प्लूरल लेते हैं, इसलिए आई के साथ हमेशा डू लगता है, यू के साथ भी डू होता है। ये दिखते सिंगुलर हैं दोस्तों, है ना, ये दो, लेकिन लेते हमेशा प्लूरल हैं, ठीक है। बाकी इनमें से कुछ भी उठा लो, शी उठा लो, ये इन सब के साथ आपको डज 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 लगाना होता है। क्लियर है गाइस? देखिए अभी मैं थोड़ा सा इसको रफ करने वाला हूं, है ना। होप्स हो कि आपने कुछ कुछ तो समझ लिया है। S E S do does, है ना। देखिए यहां से इसको रफ किया जाए, बाकी आपने स्क्रीनशॉट ले लेना है। अच्छा, ये पॉइंट यहां से हटा रहा हूं मैं, आपको आगे बढ़ाना है। देखिए दोस्तों, तो मैं फिर से रिपीट कर देता हूं, मैंने क्या कहा आपसे, सेंटेंस में आपको एस ई एस डू या डज इनमें से कुछ भी मिल गया, कहा गया है एक्टिव है, बनाइए पैसिव, आपको उसे इज एम आर में लेकर के आना है। और अगर इज एम आर ही कह दिया गया, यही सेंटेंस में लिखा हुआ है, अब ये नहीं लिखा है, अब ये लिखा है और कहा गया इज लिखा हुआ सेंटेंस है, कहा गया एक्टिव है बनाओ पैसिव, तो आपको उसको इज एम आर तो लिखाना है लेकिन बीइंग लगाना है। अब कईयों के मन में डाउट ये रहता है, सर ये इज एम आर तीनों ऑप्शन में से क्या लगाएंगे अगर तीनों ही ओपन हो रहा है तो। तो ध्यान से देखिए दोस्तों, अंतर क्या होता है। आपको मैंने अभी थोड़ी देर पहले एक ट्रिक बताई कि वर्ब ढूंढ लो, वर्ब से इस तरफ जो भी मिलता है वो सब्जेक्ट होता है और उस तरफ जो भी होता है वो ऑब्जेक्ट होता है। ये क्लियर है? इस तरफ सब्जेक्ट है, उस तरफ ऑब्जेक्ट है, इतना क्लियर है। ये जो फॉर्मेट आपने लिखा है इसी फॉर्मेट को हम कहते हैं कि ये एक एक्टिव का फॉर्मेट है। अब आपको अगर इसका पैसिव फॉर्मेट बनाना है तो आपको जस्ट उल्टा कर रहा है, आखिरी वाली चीज चली आएगी उठ करके शुरू में और शुरू वाली चीज चली जाएगी उठ करके लास्ट में। पैसिव बनाते वक्त हमेशा वर्ब को नीचे खींचते हैं और वर्ब की बना देते हैं उसे थर्ड फॉर्म, और यहां उसके जस्ट बगल में यहां पर लगा देते हैं अपन बाय। इस पर भी आऊंगा, कई लोग ये रट के बैठे होते हैं कि अगर पैसिव पहचानना है तो हमेशा बाय देख लो, ऐसा कभी कभी मत करना। अब से छोटे से छोटा एग्जाम हो चाहे बड़े से बड़ा एग्जाम हो, किसी में भी ऐसी चीजें अब लिखी हुई नहीं आती हैं, है ना। कभी कभी आपको मैं बताऊंगा इस पूरे चैप्टर में कि इन लिखा हो तब भी वो पैसिव होता है, कभी कभी एट है तब भी वो पैसिव है। ये बाय की जगह इन भी हो सकता है, एट भी हो सकता है, विद भी हो सकता है। तो ये कभी रट मत लीजिएगा कि सिर्फ बाय ही उसकी पहचान है कि वो है, है ना, कि वो एक पैसिव है। इनसे भी पहचाना जाता है दोस्तों, और यही इंपॉर्टेंट है। एग्जामिनर को पता है कि आप किसको जानते हैं और किसको आप नहीं जानते हैं, तो जिसको नहीं जानते हैं वो उसी पे से आपसे क्वेश्चन पूछते हैं, इसी वजह से आपसे पैसिव और एक्टिव क्वेश्चंस नहीं बनते हैं। क्लियर है दोस्तों? अच्छा, ये मैंने आपको क्यों बताया, क्योंकि मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला था कि इज एम आर में से हमें चुनना पड़े, क्योंकि भाई ये तो हमें लिखा मिलेगा एक्टिव में, हम पैसिव में जाएंगे तो हमारे सामने ये तीन ऑप्शन तो खुलेंगे, लेकिन इनमें से एक किसको चुनेंगे, तो ये जिसको चुनेंगे डिपेंड करता है कि आप उधर से क्या लाए। देखो सब्जेक्ट हो चाहे ऑब्जेक्ट हो दोस्तों, इसमें भी आप नाउन या प्रोनाउन ही रखते हैं। नाम है, ये जगह का नाम होता है कि ये सब्जेक्ट एक जगह है, ऑब्जेक्ट भी वो एक जगह है, ऑब्जेक्ट भी जगह है तो रखोगे तो वहां पर भी नाउन या प्रोनाउन ही। अब नाउन या प्रोनाउन ही रख रहे हो तो नाउन या प्रोनाउन तो सिंगुलर भी होते हैं, प्लूरल भी होते हैं। और अगर ये ऑब्जेक्ट है, इसमें भी अगर आपने नाउन प्रोनाउन रखा है तो नाउन भी और प्रोनाउन भी सिंगुलर भी होते हैं, प्लूरल भी होते हैं। तो जब वहां से यहां लाओगे तो वो अपनी चीजें थोड़ी ना छोड़ देंगे। वो चीज सिंगुलर थी तो यहां आएगी तब भी तो वो सिंगुलर ही रहेगी, और अगर वो उस तरफ वाली चीज वहां पे प्लूरल थी तो यहां आएगी तब भी तो वो प्लूरल ही रहेगी। तो सपोज करो कि आप वहां से लेकर के आए और वो सिंगुलर मिल गया, और यहां पर आपने देखा कि डू लिखा हुआ था, तो जब डू नीचे उतरेगा तो आपके पास ऑप्शन क्या आ जाएंगे, इज एम आर। यही बताया मैंने थोड़ी देर पहले, डू लिखा है तो इज एम आर, तीन ऑप्शन खुल जाएंगे, लेकिन इनमें से एक चुनना है। एक चुनने के लिए क्या देखना होगा कि उधर से क्या आया, उधर से जो आया वो सिंगुलर था, आंसर क्या हो जाएगा, इज एम और आर हटा दोगे। क्लियर हो गया? फिर से देखो, मान लो कि डू लिखा हुआ था, उधर से आने वाली चीज अब आपकी सिंगुलर नहीं, अब आपकी प्लूरल है। तो अब डू दिख रहा है, मैं, मुझे मालूम है कि किसी ने कह दिया कि भैया एक्टिव है बनाओ इसका पैसिव, तो मैंने याद किया हुआ है कि डू डज जब भी दिखता है तो इज एम आर नीचे जाता है, तो मैं फिर से तीन ऑप्शन लिख लेता हूं अपने इज एम और आर। अब उधर से आने वाली चीज अगर प्लूरल है तो मेरा आंसर सीधा क्या हो जाएगा, आर, मैंने इज और एम हटा लिया। क्लियर हो गया? तो सर इज समझ में आ गया, आर समझ में आ गया, एम कब आता है तो वो भी सुन लीजिए, ध्यान से देखें। ये ऑब्जेक्ट है, जब भी यहां पर मी रखा होगा, मी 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 को ऑब्जेक्ट ही कहते हैं। जब आप प्रोनाउन की टेबल पढ़ेंगे उसमें जब आप सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट प्रोनाउन पढ़ते हैं तो आपको मालूम होगा कि सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट, सब्जेक्ट में अपन हमेशा आई लिखते हैं, आई सब्जेक्ट में हमेशा आई लिखते हैं और ऑब्जेक्ट में हमेशा उसे क्या लिख देते हैं, मी लिख देते हैं, ठीक है। तो अभी अभी ये जगह ऑब्जेक्ट है, जब सामने लाओगे तो ये अभी कौन सी जगह हो गई है, सब्जेक्ट हो गई है। अब जब मी इधर आएगा तो अपना फॉर्म चेंज कर लेगा, अभी ऑब्जेक्ट में था इसलिए मी था, लेकिन अब हम उसे शुरू में लाएंगे तो अभी ये सब्जेक्ट की जगह है, और सब्जेक्ट की जगह पर मी नहीं लिखा जाता है, उसे आई लिखा जाता है, तो आपने उसे आई बनाया। अब जब आई बनाया और फिर मैंने देखा भैया हाँ अब वर्ब लगानी है यहाँ पे, तो वर्ब के लिए मुझे, मैंने फिर से देखा मुझे डू या डज दिख गया, तो मैं जब उतरा तो मैंने देखा नीचे उतरने के लिए तीन ऑप्शन है, इज एम आर। क्लियर हो गई बात। अब इज एम आर है तो अब आई के साथ तो कभी भी इज नहीं लग सकता, कभी भी आर नहीं लग सकता, क्योंकि आई सिर्फ और सिर्फ फॉलो होती है एम नाम की वर्ब से। हमेशा आप क्या बोलते हो, I am, कभी भी आप आई इज और आई आर नहीं बोलते। तो यही इन तीनों का मतलब था दोस्तों। ये तीन ऑप्शंस खोल देंगे, डिपेंड करता है कि आप उधर से क्या लेकर के आए हैं और उस हिसाब से आपको उनमें से एक को चुनना पड़ेगा। सिंगुलर हुआ इज लगाइएगा, प्लूरल हुआ आर लगाइएगा, मी हुआ तो यहां आई बना करके उसमें एम लगाइएगा, खत्म का। और सपोज करो अब मुझे डू नहीं मिला, अब मुझे इज ही लिखा मिल गया, मतलब अब मुझे सेकंड स्टेप मिल गई है। तो अब मुझसे कहा गया कि भैया अभी भी Active है, आप जाओ पैसिव, तो इसके भी नीचे जाऊंगा तो फिर से मेरे पास इज एम आर ही ओपन होंगे, ये इसकी जगह तो इज एम आर ही ओपन होंगे, क्योंकि देखो इज भी मिलेगा तो भी ये तीन ऑप्शन होंगे, एम भी यहां पे लिख दोगे आप तब भी मैं तीन ऑप्शन खोलूंगा, आर लिख दोगे तब भी तीन ऑप्शन खोलूंगा। अगेन डिपेंड करता है कि मैं उधर से क्या लाया हूं। अगर उधर सिंगुलर है तो इधर से इज लगा दूंगा, उधर से प्लूरल आया तो आर लगा दूंगा, उधर से मी आया तो आई बना करके उसमें एम लगा दूंगा। लेकिन क्योंकि ये सेकंड स्टेप है और जब मैं थर्ड स्टेप में जाता हूं तो ये तो मैं करता हूं, लेकिन इसके साथ एक और चीज क्या लगा देता हूं मैं, इसमें बीइंग भी लगा देता हूं, तब जाकर के इसका पैसिव बन जाता है। अब दोस्तों ध्यान से सुनो, क्वेश्चन आपके पास कैसे आएंगे। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको अभी अभी यहीं पे समझा रहा हूं ऑन द बोर्ड, बिना क्वेश्चन लिखे ही आप उसका आंसर कभी भी कर सकते हो। आपसे कहा जाए कि भैया सपोज करो आपको एक क्वेश्चन मिला ऐसा, उसमें इज भी लिखा हुआ था, हो सकता है इज ना हो तो एम होगा, I am लिखा होगा, हो सकता है आर लिखा होगा, इनमें से इन तीनों में से कोई एक होगा और साथ में बीइंग लिखा होगा, बीइंग उसमें लिखा होगा। कहा जाए कि भैया अब बनाओ, ये Active है, है ना, ये ऐसे कह दिया जाए कि ये Active है, या कह दिया जाए कि इसको पैसिव में कन्वर्ट करो, सीधा कह दिया पैसिव में कन्वर्ट करो, तो क्या ये पैसिव में कन्वर्ट होगा? नहीं, इस बात इसके नीचे अब स्टेप है ही नहीं। इसका मतलब ये हो कि कहीं पर भी ये लिखा हो और कहा जाए इसका पैसिव, आपका हमेशा आंसर होगा कैन नॉट बी डिटरमाइंड या फिर नन ऑफ दीज, इनमें से कुछ भी एक लगा सकते हो आप, है ना। वो ऑप्शंस देंगे आपको, और याद रखिए एक और ऑप्शन देंगे नन ऑफ दीज या ये, और अगर नहीं दिया है तो समझ जाइए फिर वो क्वेश्चन में एरर है। क्लियर हुआ गाइस, है ना। तो चलिए अब इसके बाद देखते हैं पास्ट में। तो ये आपने देख लिया, तो ये हमने डिस्कस किया अभी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यानी कि प्रेजेंट टेंस को। अब देखो इसी को अब आपको बनाना है पास्ट, तो पास्ट में अपन क्या लिखते हैं इसे, वर्ब की सेकंड फॉर्म, और ये हो गया भैया पास्ट। यानी कि अब चाहे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो, यानी कि एस या ई एस वाला मामला हो, या डू या डज वाला मामला हो। अब डू और डज आपने फर्स्ट में लिखा था, तो इसको सेकंड में आप क्या लिखेंगे भैया जाकर के यहां पर, यहां पर अब इसे लिखेंगे आप डिड। इसका मतलब ये हुआ कि चाहे वर्ब की सेकंड फॉर्म मिल जाए, चाहे डिड लिखा मिल जाए, अब आपको इसमें आ जाना है, ठीक है। अब हम इसमें आ गए, वर्ब की कोई सेकंड फॉर्म हो सकती है, याद है ना मैंने बताया था, जैसे कि यहां पर आपने एग्जांपल लिया था वॉक, और वॉक्स का, याद होगा डू और डज का लिया था, ये एस और एस वाला मामला मैंने बताया था आपको, ठीक है। यहाँ पे सेकंड फॉर्म में आप क्या लिखोगे, अब, अब आपको क्वेश्चन में वॉक या वॉक्स नहीं, डू या डज नहीं, हो सकता है वॉक्ड लिखा मिल जाए तो भी वो सेकंड फॉर्म है, और डिड लिखा मिल जाए तो डू और डज की सेकंड फॉर्म ही तो डिड होती है, यानी अब सेकंड फॉर्म की बात है। तो हमें अगर डिड दिख रहा है या हमें सेकंड फॉर्म को डिड के अलावा कोई दूसरी सेकंड फॉर्म दिख रही है और कहा गया कि भैया अब ये Active है, अब बनाइए इसका Passive, तो क्या करेंगे अब इसमें Passive में, इसको नीचे उतारेंगे और ये आपको दो ऑप्शन देगा चेंज होने के, या तो आप नीचे इसे वॉज बना देंगे या तो आप वर बना देंगे। अब इनमें भी क्या है, कैसे अंतर करेंगे, देखिए वॉज होता है सिंगुलर, है ना, और वर होता है प्लूरल। और मैंने अभी आपको तक कहानी समझाई है कि ये वॉज सिंगुलर है प्लूरल किससे डिसाइड होगा, भैया उधर से इधर जो आएगा वो सिंगुलर हुआ तो वॉज लगा देना, उधर से इधर जो आएगा प्लूरल हुआ तो वर लगा देना। इन दोनों में अंतर क्या है, ये प्रेजेंट था, तो पहचानने का तरीका है S E S do does मिलेगा तो ये वाली सीरीज फॉलो कर लेना, जब आपको ये नहीं मिला और ये सब मिला तो ये वाली सीरीज फॉलो कर लेना। अगेन अब मान लीजिए कि हमसे कहा गया कि भैया वॉज वर एक सेंटेंस दिखा, उस सेंटेंस में मुझे वॉज या वर में से कुछ एक दिखा और कहा गया कि ये Active है, अब बनाइए आप इसका Passive, अब मुझे इसका भी Passive बनाना है, तो अब मैं क्या करूंगा, चाहे अब मुझे वहां पर सेंटेंस में वॉज लिखा हो या फिर चाहे उसमें वर लिखा हो, ये दोनों में से कोई भी मिल जाए ऑप्शन, तो ये फिर से मुझे नीचे उतरने का देंगे वॉज और वर ही। अगेन डिपेंड करता है कि इनके इस सेंटेंस में यहां पर लास्ट में क्या लिखा था, और उसे जब मैं नीचे लेकर के आऊंगा सिंगुलर हुआ तो वॉज लगा दूंगा, प्लूरल हुआ तो वर लगा दूंगा। लेकिन ये तो सेम सेम हो गया, कुछ तो अलग अंतर होना चाहिए इसके Active से इसके Passive में। तो हम फिर से क्या लगाएंगे, जैसे हमने पहले क्या लगाया था बीइंग, तो इसमें भी आप क्या लगा दोगे यहां पर बीइंग। क्लियर है? और मैं फिर से कह रहा हूं आपसे, अगर कहा जाए कि अब इसका भी Passive बनाओ तो अब ये Passive बनेगा नहीं, क्योंकि इसके बाद ये सीरीज स्टॉप हो जाती है, इसके बाद ये सीरीज स्टॉप हो जाती है। जब सेंटेंस में इज और बीइंग दिख जाए उसके बाद उसका Passive बन ही नहीं सकता। जब वॉज और वर और बीइंग दिख जाए, वॉज बीइंग दिख गया, वर बीइंग दिख गया, समझ जाओ इसके नीचे जा ही नहीं सकते आप। हाँ, इसके ऊपर जा सकते हो। कहा जाए कि ये एक Passive है तो वो सही है, बहुत ध्यान सुनिएगा, इसे गलत मत समझिएगा। अगर कह दिया जाए कि ये Passive है तो हाँ भाई Passive तो है, क्योंकि ये तो लास्ट स्टेप है, इसके नीचे तो हो नहीं सकता। Passive का कभी-कभी क्वेश्चन में सिर्फ इतना कहते हैं, और आजकल इतना ही कहा जाता है, चेंज द वॉइस। अब वॉइस में तो भैया Active भी होता है और Passive भी होता है, यही तो आप पढ़ रहे हो, Active और Passive voice. अगर कह दिया गया चेंज द वॉइस, तो अब ये मत सोचना कि सर ने बोला था कि भैया इसको चेंज ही नहीं होता, तो तुम नीचे ही मत सोचना। चेंज नहीं होने का मतलब क्या है, जब ये कहा जाए कि ये भैया Active है तो ये Active तो कहीं से हो नहीं सकता, और कहा जाए कि ये Passive है इसका भी Passive बनाओ तो बन नहीं सकता। वॉज और बीइंग से Passive नहीं बनता, लेकिन वॉज बीइंग से ऊपर तो जा सकते हो, Active तो बना सकते हो। तो जब ऊपर जाओगे तो आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, वॉज और वर, लेकिन उनमें से क्या हटा देना है आखिरी में जाकर के, बीइंग, क्योंकि भाई ऊपर की तरफ तो बीइंग नहीं है, वो तो नीचे जुड़ा था। जब आप इससे नीचे आएंगे तो बीइंग लगाएंगे, लेकिन जब इससे जाएंगे तो बीइंग को हटा देंगे। क्लियर हो गई बात, समझ में आ रही है मेरी बात? ठीक है, तो हमने दो स्टेप्स अपनी देख ली। अब अगली चीजें क्या समझनी है, देखिए आपको लिखा मिल जाए हैज, आपको लिखा मिल जाए हैव, ठीक है, आपको लिखा मिल जाए हैड, कहा जाए भैया ये Active है, बनाओ इसका Passive, है ना, बनाओ इसका Passive, तो कैसे पैसे बनाओगे? आपको इनमें से जितने भी लिखे मिल रहे हैं वो वैसे के वैसे ही होने चाहिए, लेकिन अंतर होता है। हैज और हैव, ये देखो ये प्रेजेंट है, है ना, ये प्रेजेंट टेंस की पहचान होते हैं हैज और हैव। और ये वाला जो होता है हैड आपका, ये, ये होता है पास्ट की पहचान दोस्तों। और याद रखिए Active से पैसिव में चाहे पैसिव से Active में आप जाओ, टेंस कभी भी चेंज नहीं होता। ये देखो यही समझा रहा हूं आपको, ये देखो ये प्रेजेंट था ना, तो ये चीज प्रेजेंट थी, तो ये भी तो प्रेजेंट ही है, तभी तो ये पूरा चैप्टर, पूरा चार्ट ही प्रेजेंट कहलाएगा। टेंस चेंज नहीं होता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। इज एम आर ही था तो इज एम आर ही गया है, बस बीइंग लगा दिया मैंने और कुछ नहीं किया है। अगर वो आपकी सेकंड फॉर्म थी तो देख लो सेकंड फॉर्म ही सेकंड फॉर्म चल रही, वॉज वर सब पास्ट होते हैं। तो अगर ये प्रेजेंट है तो कभी भी ये मत कर देना कि आपने नीचे गए और तीन ऑप्शन खोल दिए अपने लिए, हैज, हैव और हैड। ये तो हो ही नहीं सकता, और आपको पक्का एग्जामिनर एक ऑप्शन में लिख करके देगा हैड, तो आप बिल्कुल उस ऑप्शन को क्लियर कट हटा सकते हो। क्यों? क्योंकि सेंटेंस में हमें हैज या हैव मिला है। अगर ये दोनों मिल गए तो यही दोनों ऑप्शन में आएंगे। क्लियर हो गया? आपके पास सिर्फ दो ही ऑप्शन है इन दोनों को चेंज करने का, और वो सिर्फ और सिर्फ है हैज और हैव। अब डिपेंड करता है, तो फिर सर हैज और हैव में अंतर क्या है? अगर दोनों के दोनों ही प्रेजेंट में इस्तेमाल होते हैं तो भैया हैज लगता है सिंगुलर के लिए और हैव लगता है प्लूरल के लिए। जैसे मैं आपसे पूछूं कि ही के साथ आप क्या लगाओगे, सिंगुलर है तो ही हैज बोलोगे। मैं आपके लिए यहां पर दे लगा दूं तो आप दे के साथ क्या बोलोगे, हैव। और अभी मैंने आपको बताया था आई और यू के बारे में, ये दिखते सिंगुलर है लेकिन लेते प्लूरल है, तो आप कभी भी आई हैज और यू हैज मत बोल देना, आपको हमेशा क्या बोलना पड़ेगा, I have और यू हैव। अभी बताया था थोड़ी देर पहले, आपको क्लियर होगी ये बात, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, तो आप ये भी समझ गए, आप ये भी समझ गए और आप ये भी समझ गए। तो सर ठीक है, ये तो प्रेजेंट का हुआ, तो पास्ट का क्या करना है? लेकिन ये तो वैसे का वैसा हो गया ना, अभी तो चेंज कहाँ हुआ है। तो एक काम करते हैं, इसको हेड को यहां से मैं हटाई देता हूं ताकि आपका डाउट ना बने। तो समझ लीजिए कि भैया हैज और हैव मिला, इनमें से कुछ एक भी मिला, तो जब नीचे आएंगे तो हमारे पास दो ऑप्शन आएंगे ही आएंगे, हैज और हैव के। डिपेंड करता है कि उधर से सिंगुलर आया तो हैज लगा दूंगा। देखो क्वेश्चन कैसे आएगा दोस्तों, कंफ्यूज नहीं होना। सपोज करो आपको सिर्फ हैव लिखा मिला, एक सेंटेंस आया उसमें सिर्फ हैव लिखा हुआ है। आप जब नीचे बदलने जाओगे Active से पैसिव तो आपको दो ऑप्शन अपने दिमाग में ओपन कर लेने हैं, एक हैज और एक हैव। डिपेंडिंग ऑन कि उधर से जो चीज आ रही है वो सिंगुलर हुई तो हैज लगा देंगे, उधर से जो चीज आ रही है अगर वो प्लूरल हुई तो हैव लगा देंगे। तो सर ये तो चलो ठीक है, अगर हैव मिला तब भी यही काम करना, अगर अकेला हैज मिलता तब भी यही काम करता है। तो ये तो अभी सेम हुआ, चेंज कैसे होगा? अब आपको इसमें चेंज करने के लिए सिर्फ एक चीज जोड़ देनी है, बीन। सबसे पहले क्या जोड़ा था? बीइंग, दिख रहा है, बीइंग जोड़ा था। अभी क्या जोड़ दिया? बीन जोड़ दिया। तो ये खत्म, अब इसके नीचे स्टेप नहीं होती इसकी, ये सिर्फ दो स्टेप का होता है। तो ये तो प्रेजेंट के लिए मैंने बताया। अब सपोज करो मुझे सेंटेंस में हैड लिखा मिल गया और कहा गया कि ये Active है और ये पास्ट है, तो इसमें तो सोचना ही नहीं है क्योंकि ये पास्ट है और पास्ट में एक ही शब्द होता है, इसमें सिर्फ हैड ही वापस से लिखा जाएगा क्योंकि इसके लिए चॉइस ही नहीं होती है। अब अब आप मुझसे पूछेंगे सर तो फिर जिस तरह से हैज और हैव सिंगुलर प्लूरल थे, क्या हैड में सिंगुलर प्लूरल नहीं होता है? बिल्कुल होता है, यही वर्ड सिंगुलर भी होता है और यही वर्ड प्लूरल भी होता है। मतलब मैं आपसे ही बोल दूं तो आप ही हैड भी लिख सकते हो, और अगर मैं आपसे दे लिखवा दूं तो आप दे हैड भी लिख सकते हो। ये दोनों में काम करता है। क्लियर हो गया?
चलिए, क्योंकि वर्ब की सेकंड फॉर्म जितनी भी होती है या पास्ट में, ये देखो ये जितनी भी चीजें होती है ना, ये, ये वर्ब की सेकंड फॉर्म, ये हैड, हैड को फर्क नहीं पड़ता कि वो सिंगुलर है कि प्लूरल है, किसके साथ लगा रहे हो आप, वो दोनों में सपोर्ट करता है। तो ठीक है, तो इसमें फिर तो कुछ चेंज तो करना पड़ेगा ना, पैसिव जा रहे तो फिर से वही लगा दो बीन, क्या दिक्कत है, क्लियर हुआ। चलिए अब इसमें एक चीज और, ये आपने नोट कर लिया होगा, होप सो, उम्मीद करता हूं आपकी, है ना। चलिए इसको यहां थोड़ा सा रफ करके और बेसिक चीजें आपको बता दूं मैं, ठीक है। हैड हम आगे थे। अब अगली चीज हमारे पास भैया फ्यूचर के लिए तो कुछ हो जाए, विल, और मान लो लिखा मिला शैल, कहा गया कि ये Active है, बनाना इसका Passive है, कैसे करेंगे? तो अगेन विल और शैल को विल और शैल ही लिखोगे नीचे ला करके, ठीक है। फिर से याद रखिए दोस्तों, इनको अगेन बिल्कुल हेड की तरफ फर्क नहीं पड़ता, ये सिंगुलर होते हैं, ये सिंगुलर भी होते हैं, ये प्लूरल भी होते हैं, दोनों होते हैं। अब आपको इनमें नहीं सोचना, मतलब आपको हैड में कभी भी सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी, चुपचाप उतार के रख दो। आपको कभी भी, अच्छा ये मत करना कि विल को उठा करके आपने वुड बना दिया, है ना, ये हरकत कभी नहीं करेंगे। आपको ऑप्शन में जब चार ऑप्शन दिए जाएंगे ना, एक सेंटेंस लिखा मिलेगा कि इसका पैसिव बनाइए, तो पैसिव के चार ऑप्शन रहेंगे आपके पास। विल सेंटेंस में लिखा है, आपने पैसिव में देखा कि वुड लिखा हुआ, आप उसको देखो ही मत। क्यों? मैंने कहा है टेंस चेंज नहीं होता। जब आप विल लिखते हैं और शैल लिखते हैं तो ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में चले आते हैं, और जब आप इनको विल से वुड बनाते हैं या शुड लिखते हैं तो ये वर्ब की सेकंड फॉर्म में आते हैं। और आपको पता है कि वर्ब मतलब प्रेजेंट होता है और सेकंड फॉर्म, फर्स्ट फॉर्म मतलब प्रेजेंट होता है और, और, और सेकंड फॉर्म मतलब पास्ट होता है। तो आपने क्या किया, अगर आपने विल का वुड चुन लिया तो आपने टेंस को चेंज कर दिया, और ये अलाउड नहीं है। Active Passive में चेंज नहीं होता। देखिए कुछ चीजें तो आप बिल्कुल गांठ बांध लो कि क्या चीजें चेंज नहीं होती है। ध्यान, ध्यान सुनो, मैं आपके लिए एक नोट बना करके लिख देता हूं जिसको आपको अभी है ना स्क्रीनशॉट लेकर के या कैसे भी करके नोट कर लेना, अपनी कॉपी पेन आपने लिया ही होगा, इतने समझदार हो गए आप। देखो ध्यान से क्या हुआ, अगर Active में कभी भी नॉट लिखा हुआ है, कभी भी नॉट लिखा हुआ है तो Passive में भी वो नॉट एज इट इज उतर के चला आएगा, उसको हटा नहीं सकते, पहली बात। ठीक है, आप आराम से अपने ऑप्शंस में से हटा सकते हो, जिसमें मान लो आपके क्वेश्चन में नॉट दिया और एक आध में नॉट नहीं है ना, हट जाएगा। कई बार तो ऐसा होता है चार ऑप्शन में से सिर्फ एक में नॉट होता है और बच्चे पूरा पढ़ते रह जाते हैं। क्लियर हो गया? बहुत इजी है। कुछ ट्रिक्स बता रहा हूं जिनको आप देख करके तुरंत तुरंत पता कर सकते हैं। ये नंबर वन ट्रिक थी। सेकंड ट्रिक क्या है दोस्तों, अगर Active का सेंटेंस क्वेश्चन मार्क पे खत्म हुआ है तो Passive का सेंटेंस भी क्वेश्चन मार्क पे ही खत्म होगा, क्वेश्चन मार्क भी हटता नहीं है। ठीक है, ऐसे ही ये याद रखिएगा, ये जो दो चीजें मैंने बताई आपको। और क्या बता दूं मैं आपको इसमें, हाँ, और दूसरा ये विल शैल जो मैंने बताया, हाँ टेंस चेंज नहीं होता। अगर Active का जो टेंस है, अब चाहे वो प्रेजेंट हो, अब चाहे वो पास्ट हो, अब चाहे वो फ्यूचर हो, कुछ भी हो, आपको Passive में भी, Active से Passive में भी वो टेंस एज इट इज ही मिलेंगे। बस कुछ हम जोड़ जरूर देते हैं लेकिन टेंस को चेंज नहीं करते हैं। इतना क्लियर हुआ? चलिए इसको नोट कर लीजिएगा अच्छे से अपने पास। क्वेश्चन मार्क और नॉट का ध्यान रखो, इन पे क्वेश्चन बहुत आते हैं।
चलो भाई अब देखते हैं इसमें अगला, है ना, ये कुछ बातें जरूरी मैंने आपसे कही, तो आप समझ गए होंगे कि वुड नहीं बन सकता, विल शैल ही बनेगा। तो सर ये तो सेम हो गया, ठीक है सर, इनको फर्क नहीं पड़ता, सिंगुलर प्लुरल दोनों चल जाते हैं, तो इनको चुपचाप कॉपी कर देना, कुछ अंतर आएगा। हाँ एक चीज और जोड़नी पड़ेगी, बी, तो आपने बीइंग जोड़ा प्रेजेंट में और पास्ट में, बीइंग, आपने हैज हैव हैड जब लिखा तो आपने बीन जोड़ा, और अब आपने क्या जोड़ा है, बी। क्लियर हुआ, बहुत बढ़िया। तो ठीक है, यहां पर मुझे विल दिख रहा है और यहां पर मुझे हैज हैव दिख रहा है, क्लियर हो गया। सपोज करो इन दोनों को जोड़ दिया जाए, यानी कि अब साथ में आपको मिल रहा है विल हैव, या फिर आपको मिल रहा है शैल हैव। अब भैया मेरे से कह दिया कि ये है Active, अब बनाओ, ये सेंटेंस में दिख गया, ये पैसिव बनाना इसका। अब मैं अगर विल को देखूं, विल को देखूं तो नीचे जाते वक्त तो मैं बी लगाऊं, तो अब मैं क्या बी लगाऊं इसको, और अगर मैं साइड में देखूं तो मुझे हैव दिख रहा है, और हैव की कहानी वहां चलती है, और हैव कहता है कि जब वो नीचे आता है तो वो बीन लगाता है। अब इनमें से कोई एक लगाना है, विल देखोगे तो बी की तरफ चले जाओगे और हैव देखोगे तो बीन, दोनों को मर्ज कर करके आपको ये परोस दिया है। अब आप इनमें से क्या चुनोगे? तो ऐसी हालत में याद रखिए हमेशा जो लास्ट में लिखा होता है ना, जो लास्ट में लिखा होता है उसके हिसाब से काम होता है, ठीक है। अब लास्ट में क्या लिखा है तो ऑप्शन क्या खुलेंगे नीचे जाकर के, ऑप्शन आपको यही मिलेंगे, मैंने कहा था ना ये चेंज नहीं होते तो चेंज नहीं होंगे। और याद रखिए विल और शैल, ये जितने भी वर्ड होते हैं ना, विल शैल कैन ऐसे करके, ये मॉडल्स होते हैं, आपने सुने होंगे, इतना आप जानते होंगे, नहीं सुने तो सुन लीजिए, मान लीजिए उस चीज को। विल शैल कैन कुड जितने वर्ड होते हैं मॉडल होते हैं, इनके साथ कभी भी हैज नहीं लगता है और कभी भी हैड नहीं लगता है, सिर्फ एक ही वर्ड हमेशा लगता है और वो हैव होता है, है ना, हमेशा हैव होता है। तो आप क्या करेंगे, अब जब विल और शैल मिल गया तो पहले तो वैसे के वैसे ही कॉपी कर देना, अगर क्वेश्चन में विल हैव लिखा है कॉपी कर देना, शैल हैव लिखा है कॉपी कर देना, क्योंकि ये चेंज नहीं होते, ठीक है। तो कुछ तो अब इनके साथ लगाना क्या पड़ेगा, क्योंकि पैसिव में जा रहे हैं तो भैया तो हैव दिख रहा है लास्ट में, तो बस चाहे विल हैव हो चाहे शैल हैव हो, आपको बस एक चीज जोड़ देनी है और वो है बीन, यानी हैव की चलती है। इतना क्लियर हुआ गाइस, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं धीरे से, है ना। ये होप सो कि आपने ये सब लिख लिया होगा। देखिए दोस्तों, तो अब हमने, क्योंकि जैसे कि मैंने आपसे कहा नोट की बात कही थी मैंने, क्या क्या कहा था आपको याद रखने के लिए कि Active में अगर आपने नॉट लिखा हुआ है तो पैसिव में भी नॉट एज इट इज उतरना ही उतरना है। दूसरी चीज मैंने आपसे कही कि अगर Active सेंटेंस में कोई भी मॉडल्स आ जाए, मॉडल्स अभी मैंने आपको बताया था ना, विल हो गया, शैल हो गया, है ना, कैन हो गया, या इनकी सपोज करो कभी-कभी ये विल शैल ही नहीं लिखे मिलेंगे आपको, विल शैल लिखा मिला है तो भी एज इट इज ही उतारना है, पैसिव है तो वापस से आपको ये जो भी मॉडल लिखा होगा उसमें, जो भी मॉडल, इन्हें मॉडल वर्ब कहा जाता है, तो आपको इनको एज इट इज ही उतारना है। विल है तो विल उतार देना, शैल है तो शैल उतार देना, कैन है तो कैन उतार देना। लेकिन क्या ऐसी छोड़ दोगे? नहीं, आपको बस इसमें एक चीज जोड़नी पड़ेगी और वो है बी। मतलब ये बता रहा हूं कि चेंज नहीं होते हैं ये, है ना। सपोज करो अब आपको Active में फिर से मॉडल ही लिखे हुए हैं और मॉडल में इस बार आपको इनकी सेकंड फॉर्म लिख दी गई है, अब वुड लिख दिया गया है, कुड लिख दिया गया है और आपको शुड लिख दिया गया है, ठीक है। तो अब आप क्या करोगे, आपको फिर से टेंस चेंज नहीं करना है। आप पैसिव में जाओगे तो जो मॉडल लिखा था, मान लो वुड लिखा था ऊपर तो आप वुड को वुड ही उतार दोगे, कुड लिखा हुआ था तो आप कुड को कुड ही लिख दोगे, शुड लिखा हुआ था शुड को शुड ही लिख दोगे। लेकिन फिर से क्योंकि पैसिव में जा रहा है तो कुछ अंतर होना चाहिए, तो जब भी मॉडल को पैसिव में ले जाते हैं, चाहे वो ऐसे फर्स्ट फॉर्म में लिखे हो मॉडल, चाहे वो ऐसे सेकंड फॉर्म में लिखे हो, जब आप उनको पैसिव में ले आएंगे तो आपको उनके साथ हमेशा बस बी लगाना होता है, बाकी चेंज नहीं करना होता है। ये one point, two point, three point और फोर्थ पॉइंट मैंने आपको बताया था कि अगर एक्टिव का सेंटेंस में क्वेश्चन मार्क है तो पैसिव के सेंटेंस में भी क्वेश्चन मार्क होगा ही होगा। अच्छा, अब ये क्वेश्चन मार्क वाली चीज मैं थोड़ी सी समझा दूं। दोस्तों, आपको क्या लगता है किसी भी सेंटेंस के लास्ट में क्वेश्चन मार्क कब मिलता है, कब हो सकता है ऐसा? तो इसको समझाने के लिए मैं आपको दो एग्जाम्पल दे रहा हूं, है ना, बहुत ध्यान सुनिएगा इनको। सपोज करिए मैं आपसे पूछ लूं, मैं आपको ये एक सेंटेंस लिख दूं, यू आर अशोक। अब आप मुझे बताओ, ये मैं आपसे पूछ रहा हूं कि आपको बता रहा हूं? बनी बात है, मैं आपको बता रहा हूं। और जब अपन बताते हैं, पूछते नहीं, तो लास्ट में फुल स्टॉप लगाते हैं, ठीक है। अब चलिए देखते हैं, तो समझते हैं कि आखिर किसी सेंटेंस के लास्ट में फुल स्टॉप कैसे लगता है, उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है। तो आपको दिख रहा है आर हो चाहे कुछ भी हो, है तो वर्ब ही, ये तो आपको सीख ही चुके हो। और वर्ब के इस तरफ जो लिखा मिले वो क्या हो जाता है, सब्जेक्ट। तो आपको दिख रहा है सब्जेक्ट यहां पर पहले है और वर्ब यहां पर बाद में है, तो आपने क्या लगाया हुआ है, फुल स्टॉप। अब मैं इसको इंटरचेंज कर देता हूं, आर को आगे कर देता हूं और यू को पीछे कर देता हूं, यानी कि अब आर आगे है, यू पीछे है, और अब मैंने लिख दिया अशोक। अब आप बताइए, अब अपने को लास्ट में क्या लगाना पड़ेगा, या मैं अब मैं क्या कर रहा हूं, अब ये मैं पूछ रहा हूं, आर यू अशोक, क्या तुम अशोक हो? तो अपन ने क्या किया, जो वह बाद में थी, बाद में थी उसे पहले रख दिया, जो सब्जेक्ट पहले था उसे बाद में रख दिया। यानी आसान भाषा में आपने देखा कि लास्ट में अगर हमें क्वेश्चन मार्क चाहिए तो शुरुआत किससे करने पड़ती है हमेशा, सेंटेंस की वर्ब से। इसका मतलब ये हुआ कि जब भी आपको लास्ट में क्वेश्चन मार्क लिखा मिलेगा, हमेशा शुरू में क्या मिलेगा, वर्ब। और क्योंकि मैंने कहा कि एक्टिव में अगर क्वेश्चन मार्क है तो पैसिव में भी क्वेश्चन मार्क उतरेगा, इसका मतलब ये हुआ कि अभी भी पैसिव की शुरुआत कहां से होगी, वर्ब से। अब ये वर्ब और ये वर्ब में अंतर कैसे होगा, सपोज करो इसमें आपको डू मिल गया, तो अब आपको याद है कि डू जब होता है तो नीचे जाते हैं तो अपने पास तीन ऑप्शन आते हैं, इज, एम और आर। लेकिन सर तब तो सब्जेक्ट आगे होता था, तो क्योंकि इससे पहले वाले सेंटेंस में हम यही देखते थे ना कि इज, एम और आर ये बाद में लिखे हुए हैं और यहां पर कुछ भी आएगा वहां से ही, तो अपन इज लगा देंगे, आई आया तो एम लगा देंगे, दे आया तो आर लगा देंगे, ये तो हम तब देखते थे सर। लेकिन अब तो आपने इनको आगे कर दिया है, अब इनमें से कैसे चुनेंगे? तो इनको चुनने के लिए दोस्तों सिर्फ ये वर्ब को छोड़ो, सिर्फ ये वर्ब को छोड़ो, आपको चुनना है ना इज एम आर कैसे होगा, तो बाकी बचे सेंटेंस में से यहां पर ऑब्जेक्ट ही रखा होगा, उसको शुरू में लाना। लेकिन आप पहले नहीं रख सकते वर्ब के। क्यों नहीं रख सकते? क्योंकि पहले रख दोगे, अगर पहले रख दोगे तो, तो फुल स्टॉप लग गया, आपको तो रखना उसे वर्ब के बाद ही होगा, तभी तो क्वेश्चन मार्क लगेगा, और हमारी रिक्वायरमेंट क्वेश्चन मार्क की है, तो मतलब आपको इसके पहले तो नहीं रखना है, आपको इसके बाद ही रखना पड़ेगा। अब सपोज करिए वहां से यहां आने वाली चीज सिंगुलर हुई तो आंसर क्या लग जाएगा? इज। वहां से आने वाली चीज यहाँ पे प्लूरल रखी है आपने बगल में, तो इस वह अगर ये प्लूरल आया है तो ये भी प्लूरल लगेगा। तो पहले अपन ऐसे है ना, उधर से पहले रखते थे, इस बार अपन सेकंड पोजीशन पे रख रहे हैं, लेकिन उससे फर्क नहीं पड़ा है, वर्ब तो उधर से आने वाली चीज से ही डिसाइड होगी, चाहे उधर से आने वाली चीज शुरू में रख दो, शुरू में रखोगे तो वो फुल स्टॉप वाला क्वेश्चन है, चाहे उधर से आने वाली चीज आप वर्ब के बाद रख दो, तो क्योंकि आपने वर्ब के बाद रखा है और वर्ब को पहले रखा है, और वर्ब को जब पहले रखते हैं तो हमेशा लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगता है। तो ये कुछ बहुत बेसिक बातें हैं जो किसी को भी ध्यान नहीं रहती, तो मैंने आपको अच्छे से इसे फॉर्मेट बना करके आपके लिए लिख दिया है, तो होप सो अब आपको ये चीज समझ में आएगी। ठीक है, तो आ जाइए अब देख लेते हैं अपन छोटा सा एक प्रोनाउन का टेबल जो बहुत जरूरी है। जैसे कि आप सभी जानते हैं, इस तरफ अपन सब्जेक्ट लिखते हैं, इस तरफ ऑब्जेक्ट लिखते हैं, इसकी थोड़ी सी और जरूरत पड़ेगी। <coughs> देखो सब्जेक्ट में हमेशा हम क्या लिखते हैं? आई, और इधर अपन क्या लिखते हैं? मी। ठीक है, you सब्जेक्ट में भी यू ही रहता है और ऑब्जेक्ट में भी यू ही होता है। सब्जेक्ट में वी लिखते हैं और ऑब्जेक्ट में इसे अस लिखते हैं। यहीं पर दे, लेकिन ऑब्जेक्ट में देम लिखते हैं। यहां पर ही लिखा है तो ऑब्जेक्ट में हिम, यहां पर शी लिखा है तो ऑब्जेक्ट में हर। क्लियर है? और क्या बचा? इट को तो इट ही लिखते हैं। एक और याद रखिए, हु, हु को ऑब्जेक्ट में हुम लिखते हैं। तो आपने देखा ये चीजें बहुत जरूरी है। क्यों जरूरी है? देखिए मैंने आपसे क्या कहा था भाई, यहां पर है ना वर्ब, इस तरफ है सब्जेक्ट, इस तरफ है ऑब्जेक्ट। जब उधर से इधर कोई चीज आएगी तो अपना चेंज करेगी ना, ये सब्जेक्ट की जगह होती है। तो मान लो अगर यहाँ पर आपने देम, यहाँ पर तो आप देम लिखो क्योंकि ऑब्जेक्ट है, लेकिन जब सामने लाओगे तो उसे क्या बनाओगे? दे। यहाँ पर अगर आपको हिम लिखा हुआ मिल रहा है तो यहाँ ला क्या बना दोगे? ही। यहाँ पर अगर हर लिखा मिल रहा है तो यहाँ ला क्या बना दोगे? शी। समझ गए? यहाँ अगर अब यहाँ हुम लिखा हुआ है तो वो हुम इधर आकर सब्जेक्ट में क्या बनता है? देखो हुम ऑब्जेक्ट में हुम है, लेकिन जब उसे सब्जेक्ट में लाओगे तो आप सब्जेक्ट में उसे क्या लिख रहे हो? हु लिख रहे हो। तो आप समझ पा रहे हो कि मैं समझाना क्या चाह रहा था आपको। तो इस एक टेबल की जरूरत पड़ेगी और ये हो गया। ठीक है, तो अब चलिए अपन स्टार्ट करते हैं, सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं। ओके चलो ठीक है। देखिए दोस्तों कुछ क्वेश्चंस मैंने अपने बोर्ड पे लिखे हुए हैं, चलिए इनको सॉल्व करते हैं फटाफट से। आप देख रहे हैं ये सारे के सारे एक्टिव में है ना, मैंने पहले से लिखा हुआ है, अभी आपको ट्रेनिंग है तो आप समझ रहे हो थोड़ा। फिर मैं इसके बाद सीधे क्वेश्चन आएगा तो अपन चेंज द वॉइस लिख करके आएंगे ना, फिर अपन उसमें भी समझेंगे। ठीक है, अभी तो बनाइए। चलिए तो भैया ये एक्टिव है, चलो इसका क्या पैसिव बना सकते हो आप। तो आपको क्या करना है, पहले तो यहाँ पे चुपचाप रोक लो वीडियो को और जल्दी से बनाओ क्योंकि छोटे छोटे से हैं, पहले खुद बनाओ और फिर देखना। ठीक है चलो, तो दोस्तों अब मैं बना रहा हूं, होप सो आपने कर लिया होगा रोक करके वीडियो को। पहला क्वेश्चन हमारे पास ये रहा, कैसे करें इसको। देखिए किसको समझना है कि इधर से उधर क्या जाएगा। तो देखो आपको इतना तो पता है कि वर्ब में आईएनजी भी होता है, इज भी एक वर्ब होता है, यानी इतना तो क्लियर हो गया है कि किसी भी हालत में ये दोनों की दोनों हैं तो वर्ब। पहली बात, अगर ये वर्ब है तो इस तरफ लिखा हुआ चीज सब्जेक्ट होगा और इस तरफ लिखा हुआ चीज ये ऑब्जेक्ट होगा। और मैंने कहा था आपसे कि जब अपन पैसिव बनाते हैं तो उधर की चीज इधर ले आते हैं, तो उधर से ये चीज इधर आएगी तो ग्रास इधर आ जाएगा। क्लियर हो गया है ना, ग्रास को अपन यहां ले आए और ये सब्जेक्ट में लिखी हुई चीजें उधर चली जाती हैं, तो the cow last में चला जाएगा। तो आपने ग्रास भी सॉल्व कर लिया, आपने the cow भी सॉल्व कर लिया, अब सिर्फ वर्ब बची है, इज और ईटिंग वो भी। अब यहां देखिए इसमें कौन सा वाला पैटर्न है। जब मैंने आपको पढ़ाया था कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस दिखता है, ई एस दिखता है या डू या फिर डज दिखता है, तो अगर ये Active कोई कह दे तो पैसिव में जाने के लिए इनको चेंज करते हैं अपन इज, एम और आर में। और कहा जाए कि अगर यही Active है, अब इज एम आर ही मिल रहा है और कहा गया Active और इसका बनाना है पैसिव, तो अपन क्या करते हैं, इज लिखते हैं, एम लिखते हैं, आर लिखते हैं, डिपेंड अपॉन द सिंगुलर और प्लुरलिटी, और साथ में क्या जोड़ते हैं अपन, बीइंग। ठीक है, अब देखना ये कि ये इनमें से कौन सी वाली स्टेप है, ये वाली स्टेप है, ये वाली स्टेप है कि ये वाली स्टेप है। अब देखो इसमें इज तो दिख रहा है लेकिन बीइंग नहीं दिख रहा है। अगर बीइंग नहीं दिख रहा है, इज दिख रहा है, इसका मतलब ये सेकंड वाली स्टेप है। और ये अगर अभी Active है, अगर इज को आप Active कह रहे हो तो इसको हमें कहां ले आना है, नीचे ले आना है और हमें इस क्वेश्चन में बीइंग लगाना है। बात समझ में आ गई, मतलब ये वाला फॉर्मेट इसका तैयार करना है। तो चलो भैया हमें ये तो समझ में आ गया कि ये इज लिखा हुआ तो हमें तीन ऑप्शन दे देगा, ये इज, एम और आर, और ये भी कंफर्म है कि हमें लगाना है बीइंग, तो हमने ये काम तो कर लिया अपने दोनों के दोनों। ठीक, अब यहां पर इज एम आर में से क्या चुनूं, तो अब ये डिपेंड करता है कि आप जो वहां से लाए वो सिंगुलर है कि प्लूरल है। तो ग्रास आपको मालूम है अनकाउंटेबल नाउन होता है ये, है ना, अनकाउंटेबल नाउन है, और अनकाउंटेबल इस दुनिया के जितने भी अनकाउंटेबल नाउन होते हैं सारे के सारे सिर्फ सिंगुलर कैटेगरी के होते हैं, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, इज, ना कि एम ना कि आर। क्लियर हो गया, तो आप इसको यहां से हटा दो, ये लो अब आपने चुन लिया, तो ग्रास इज बीइंग। अब भैया क्योंकि पैसिव में हो तो पैसिव की पहचान मैंने आपसे क्या कहा था, याद है ये स्ट्रक्चर जब मैंने बताया था, इस तरफ सब्जेक्ट है, इस तरफ ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट इधर आ जाता है, सब्जेक्ट इधर चला जाता है, ठीक है, वर्ब को खींच करके वर्ब की थर्ड फॉर्म बनाते हैं और अपन क्या लगाते हैं, बाय। ये वर्ब की थर्ड फॉर्म तो रहेगी ही रहेगी किसी भी हालत में जब आप पैसिव में जाओगे, उसी वर्ब को खींचोगे। अब यहाँ पे इसको तो हमने सॉल्व कर लिया है और हमने यहाँ पर ये बीइंग भी लगा दिया, ये ईटिंग का जो आईएनजी था ना, यही आकर के बीइंग में चिपक गया, तो आईएनजी भी खत्म हो गया। तो अब सिर्फ वर्ब क्या बची है आपके पास, ईट, और ईट को ही तो, यही तो अब वो वर्ब है जिसको खींच के क्या बनाना है, वर्ब की थर्ड फॉर्म बनाना है। तो ईट का थर्ड फॉर्म क्या होता है दोस्तों, ईटन। तो क्या आंसर तैयार हो गया आपका, बिल्कुल ग्रास इज बीइंग ईटन। हाँ, लेकिन कहां, अभी एक चीज और बची और मैंने क्या कहा था, बाय और लगाना है भैया, तो ये वर्ब की थर्ड फॉर्म और यहाँ पे बाय और पुट कर दो, लो खत्म काम। The grass is being eaten by the cow.
क्लियर हुआ? चलिए सेकंड को देख लेते हैं और देखो अभी तो क्लियर हो रहा। अब यहां पर पहले फिर से वर्ब ढूंढ लो भैया, जिनको समस्या है, है ना, इनको यहां थोड़ा सा इस क्वेश्चन को अलग कर दो ऊपर से, ठीक है दोस्तों, बहुत ध्यान से देखिएगा। अब ये लाइट्स कुछ जला रहे हो आप, कुछ कर रहे हो तो कुछ क्रिया कर रहे हो, क्रिया कर रहे हो तो भैया ये लाइट आपकी क्रिया यानी कि वर्ब, तो इस तरफ आपका सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट में लिखा हुआ है ही, इस तरफ आपका ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्ट में लिखा हुआ है आपका द कैंडल। भैया एक ही चीज इधर आ जाएगी, इधर की चीज उधर चली जाएगी, तो द कैंडल इधर आ गया, ठीक है दोस्तों। अभी इसी बार में बहुत धीरे से बता रहा हूं, अगले बार क्वेश्चन में अपन थोड़ा सा स्पीड बढ़ा देंगे। द कैंडल उठ के इधर आ जाएगा, ही आपका उठ के इधर जाएगा, लेकिन सब्जेक्ट में ही लिखते हैं। अभी मैंने बताया था, ये जब मैंने पढ़ाया सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट, तो देखो आपको ये ध्यान रखना है, इधर उधर आप जब जाओ तो आपको बदलना है, इधर ही रहेगा। और जब आप ही को ऑब्जेक्ट में लिखो तो लिखते हो तो क्या लिखते हो, हिम। तो ये ही इधर तो आएगा लेकिन इसका रूप चेंज हो जाएगा क्योंकि ये ऑब्जेक्ट का एरिया होता है, इसीलिए ये सब्जेक्ट में था इसलिए ही लिखा था, ऑब्जेक्ट में जाएगा तो ये बन जाएगा यहां पर आकर के हिम। क्लियर हो गया? तो हमने इसको भी सॉल्व कर लिया, हमने द कैंडल सॉल्व कर लिया, बचा है लाइट्स। तो अब मैंने आपको बताया था कि अगर आपको एस, एस या ई एस मिल जाए या डू या डज मिल जाए तो अगली स्टेप में आपसे कहा जाए कि उसे पैसिव बनाइए, तो एस, ई एस, डू या डज इनमें से कुछ भी हो, क्या ऑप्शन खोलते हैं आपके सामने, इज, एम और आर। तो भैया ये मेरे पास ऑप्शन खोल देगा इज, एम और आर। ये क्लियर हो गया। अब इनमें से क्या चुनूं मैं, डिपेंड करता है कि उधर से हम क्या लाए। द कैंडल, कैंडल एक, एक मोमबत्ती, खत्म काम, सिंगुलर है, आंसर क्या हो जाएगा इज, तो एम और आर हटा लो अपने। क्लियर हो गई बात। अब क्या बचा यहाँ पे, देखिए पैसिव की पहचान होती है वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो ये तो हमने एस को देख करके इज लगाया है। अब हमने क्या कहा था, वर्ब को खींच करके वर्ब की थर्ड फॉर्म बनाते, तो लाइट लिखा हुआ है, लाइट वर्ब है, तो यहां पर आके उसे वर्ब की थर्ड फॉर्म कैसे बनाओगे, उसे लाइटेड लिखोगे और बगल में क्या लगा दोगे, बाय, जो हमेशा लगाते हैं अपन। क्या आंसर बन जाएगा, the candle is lighted by him. Clear हुआ? चलो एक और देख लो नीचे आकर के, इसमें तो आपको पहले ही नॉट दिख रहा है। मैंने क्या बोला था, अगर ये Active है, इसका बनाना Passive है, तो नॉट बदलता नहीं है, नॉट तो एज इट इज उतर के सामने आ जाएगा पहली फुर्सत में। क्लियर हो गई बात। अब दूसरा आपको दिख रहा होगा डज, ये भी अपन ने सीखा हुआ है। चलो ठीक है, जो भी है अपन पहले ये करते हैं। तो देखो नॉट तो हमने उतार लिया, तो डज और लाइट सबके सब वर्ब है, नॉट को छोड़ करके। तो ये अगर इतनी वर्ब है तो इस तरफ ये ही आपका सब्जेक्ट है और ये आपका द कैंडल यहां पर ऑब्जेक्ट है। द कैंडल को आप शुरू में लाएंगे तो यहां पर लिख देता हूं द कैंडल। क्लियर हो गया। ही को उधर ले जाओगे तो आप लिखोगे हिम, और बाय लगाते ही उससे पहले तो बाय भी लगा दिया, बाय हिम, फुर्सत हो गया अपन। ठीक है, अब डज को देख करके आपके सामने तीन ऑप्शन आते हैं, इज, एम, आर। उधर से आई हुई चीज सिंगुलर है तो कोई दिक्कत ही नहीं, आपको इज लगेगा। और नॉट अपन ने उतार ही लिया था, नॉट तो एज इट इज उतरता है, ये नॉट यहाँ पे उतर गया। लेकिन पैसिव की पहचान वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है, वो कहां से आएगी, ये लाइट रही, लाइट को क्या लिख दोगे यहाँ पे भैया, lighted, ठीक है। अच्छा, नॉट के बारे में एक चीज और बता देता हूं, हमेशा is, has, have, are, am, was, were जो भी लिख रहे हो हमेशा नॉट इधर ही लिखना, इधर मत लिख देना कि कॉपी तो करना है लेकिन कईयों को डाउट हो जाता है सर किस तरफ लिखना है, नॉट इधर उधर नहीं होगा, हमेशा इसके उसी तरफ नॉट रहता है, ये भी थोड़ा सा ध्यान रखो, हालांकि ये सबको ध्यान रहता है, फिर भी बता दिया मैंने, पॉइंट आउट कर दिया आपको, ठीक है। इस तरफ यही रहेगा, क्लियर हो गया। तो हमारा आंसर क्या बन गया, the candle is not lighted by him. Clear हुआ। चलो एक और देख लो, लास्ट वाला है ना, पूरा स्ट्रक्चर याद रखना, आपको ध्यान रखना है कौन से स्टेप में यहां से मैं पूछ रहा हूं। अब देखो डू यू, भैया क्या लिखा है, ये क्वेश्चन मार्क वाला Active है। मैंने आपसे क्या कहा था, क्वेश्चन मार्क है तो पैसिव में भी क्वेश्चन मार्क हटता नहीं, तो क्वेश्चन मार्क का क्वेश्चन मार्क रहेगा। और अगर क्वेश्चन मार्क यहां लास्ट में है तो शुरू वाली चीज हमेशा सिर्फ क्या हो सकती है, वर्ब। अब वर्ब कौन से खुलेंगे इसमें ऑप्शन वो देखना पड़ेगा। यहां पे आपने क्या लिखा है, हमने देखा कि इन्होंने डू लिखा हुआ है, तो डू या डज हो, डू या डज हो तो हमें मालूम है ये अगर Active है तो इसका पैसिव में यही तीन ऑप्शन खुल सकते थे। तो अपन ने लिख लिया भैया इज, एम और आर। तो हमने इतना तो सॉल्व कर लिया वर्ब। अब इनमें से एक चुनना है, अब चुने किसको, देखो ये तो शुरू में रहेगा क्योंकि लास्ट में क्वेश्चन मार्क है, तो अब जो बचा है उसको देख लो। डू को हटाया, अब इतना बचा तो ईट ही यहां पे वर्ब है, इस तरफ वाला ये सब्जेक्ट है, फिर इस तरफ वाला ये ऑब्जेक्ट है, ये वाली चीज आगे आ जाएगी तो मीट यहां आ गया, ये वाली चीज उधर चली आएगी, सब्जेक्ट से जब ऑब्जेक्ट में जाता तो यू तो बदलता ही नहीं है, यू तो सब्जेक्ट में भी यू ही रहता है, बताया था ना मैंने, यू तो सब्जेक्ट में भी यू रहता है और ऑब्जेक्ट में भी यू ही रहता है। इसको लिख लेना अलग से कहीं पर भी, इधर जाएगा तब भी ये यू ही रहेगा। उससे पहले क्या लगा लोगे, बस बाय लगा दोगे। हमें क्या चाहिए, वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए। कहां से आएगी भैया, इसी ईट को खींच करके नीचे, क्योंकि ये वर्ब है उसी को तो खींच के नीचे ले जाते हैं, और क्या लिखते हैं अपन, ईटन, ठीक है। अब बचा ये इज एम आर में से क्या चुने, तो जिस तरह से आपका ग्रास, ग्रास एक अनकाउंटेबल था, उस तरह से आप मीट यानी मांस को भी गिन नहीं सकते। ग्रामर में इसे भी अनकाउंटेबल रखा गया है, तो ये भी एक अनकाउंटेबल नाउन है। और मैंने बताया ये हमेशा सिंगुलर होते हैं, तो आंसर आपका ना आर होगा ना एम होगा, इज होगा। सही तरीका बोलने का क्या हो जाएगा क्वेश्चन को, इसको is meat eaten by you. Clear हुआ गाइस? तो ये थे इस क्वेश्चंस को। चलिए आइए कुछ और क्वेश्चंस करते हैं, ठीक है। तो ये मैंने फिर से कुछ क्वेश्चंस लिखे हैं, तो पहले तो आप इन्हें देखो और आप पहले तो ये पता करो कि ये Active में है कि पैसिव में, क्योंकि आपके पास क्वेश्चन तो सिर्फ इतना ही आएगा, चेंज द वॉइस, है ना। इसका मतलब ये होता है कि पहले तो पहचानिए कि Active है कि पैसिव है। अगर पैसिव पहचाना तो Active बनाना है और Active पहचाना तो पैसिव बनाना है, ये इसका मतलब होता है ना। ये इस तरह के क्वेश्चन का यही मतलब होता है। तो एक बार आप ट्राई कर लो रोक करके वीडियो, ठीक है। होप सो आपने ट्राई कर लिया होगा रोक करके, क्योंकि मुझे तो लगातार बोलना है तो मैं तो नहीं रोक सकता। तो देखो बंदो, अब अपन को पहले पहचानना है। कैसे पहचानेंगे? तुरंत ही आपने देख लिया सर इज बीइंग लिखा हुआ है, लास्ट स्टेप है, सिर्फ पैसिव ही हो सकता है, जिसमें इज भी हो बीइंग भी हो, ये हो सकता है। इसका मतलब हमें ऊपर ही जाना है, है ना। चेंज द वॉइस मतलब इससे ऊपर जाना। अब इससे ऊपर जाने में हमें इज एम आर में इज एम आर तो मिलेगा, लेकिन बीइंग तो हटाना पड़ेगा। क्लियर है बात? और अगर ये पैसिव है <coughs> तो हम अगर Active में जा रहे हैं तो हमें एक चीज और क्या हटानी पड़ेगी इसमें से, बाय। क्लियर है ना? इसका मतलब ये कि ये इधर से उधर हुआ हुआ है, इसे वापस अपनी जगह पे पहुंचाना पड़ेगा। तो भैया ठीक है, हम क्या करेंगे, बाय को यहां से हटा दो, ये मी अपनी जगह पे वापस जाएगा तो क्या बन जाएगा, आई। तो हमने मी भी सॉल्व कर दिया। ऐसे ही होने वाला है, उल्टा लिखा हुआ है जो अगर ये, और ये आकार ये यहां पर नहीं होगा, फिर ये यहां से हटके इधर शुरू में चला जाएगा, ये लास्ट में चला जाएगा कि वहां से यहां आया होगा। क्लियर होगी बात। बीइंग तो हम हटा देंगे, लेकिन हम आईएनजी नहीं हटाएंगे बंधु, याद रखिए। बीइंग आपने हटा दिया, आईएनजी तो अभी भी बना हुआ होगा क्योंकि उसमें चिपका हुआ होगा, उसका आईएनजी इसमें लगा दिया, और वो वर्ड क्या रहा होगा, ये देखो यहाँ पे ये वर्ब की थर्ड फॉर्म होगी, बनी बात है, ड्रिवन लिखा है तो ठीक है, और ये हमने ऊपर से खींचा होगा और वो यहां पर लिखा होगा ऐसे ड्राइविंग। क्लियर हो गई बात। इसके आईएनजी को आपने बीइंग बनाया होगा और ये ड्राइव को खींच करके आईएनजी इधर चिपका करके ड्राइव को ड्रिवन बनाया होगा, तो हमने देखो वापस कर दिया। क्लियर हो गई बात, है ना। ये ड्रिवन जिसको खींच के बनाया था वो ये था, ठीक। अब क्या बचा, इसको सॉल्व करना बचा। ऊपर जाएगा तो क्या ऑप्शन खुलेंगे, इज एम आर। अब उधर से आया है आई, तो सिर्फ आंसर क्या होगा, एम आर भी हट गया, इज भी हट गया, आंसर क्या बन गया, I am driving a car, और उसी का है ये answer, a car is being driven by me. देख रहे हो आप, मैंने आपके लिए ऐसे नहीं लिखा लाइन से, मैंने वैसे भी लिखा, मैंने बीच बीच में लिखा तो भी सही बैठी है। लोग पढ़ पढ़ के जमाते हैं, समझ पा रहे हैं आप सभी, है ना। लोग इसे पढ़ पढ़ के जमाते हैं और अपन कैसे काम कर रहे हैं, अपन कहीं से भी कुछ भी उठा कर रख रहे हो, बिल्कुल सही बैठा है वो। तो आपको ऐसे तैयारी करनी है, रटना नहीं है, समझ लेना उसको। समझ गए तो आप कहीं से भी कुछ भी शब्द बीच में से शुरू करो, आप इधर जाओ और इधर जाओ, आपको सही बैठेगा। आपको टेक्निक सही पता होनी चाहिए। नीचे वाला जरा देख लो यहाँ पे ढंग से वापस। अब आपको पता है कि नॉट तो हट नहीं सकता सर, और पहले तो हम पहचानेंगे सर इज भी दिया है, बीइंग भी दिया है, लास्ट स्टेप पे सिर्फ पैसिव हो सकता है। तो हम ऊपर जाएंगे और ऊपर जाते वक्त हम बाय भी हटा देंगे, क्योंकि हमने पैसिव में बाय लगाया होगा, Active में तो नहीं लगाया रहा होगा, वहां से तो हम लगाते हैं उसको, ठीक है। ये मी यहां लिखा है सर गलत है, बनी मतलब अब ये यहां से उठ के यहां आएगा तो ये आई बन गया, तो ये भी सॉल्व हो गया। आकार यहां पे लिखा है, बनी बात है, ये लास्ट में रहा होगा तो आकार लिख दिया। जो जो हटता जा रहा है मैं उसे हटाता चला जा रहा हूँ। भाई बीइंग में से बी तो हट जाएगा, आईएनजी तो सर यहीं पर बचेगा, नॉट हट नहीं सकता, नॉट भी यहीं रहेगा। इज ऊपर जाएगा, हमें तीन ऑप्शन देता है इज एम आर के, बनी बात है आई लिखा है, सिर्फ आंसर में क्या लगेगा, एम। क्लियर हो गया भैया। ये आपने वर्ब की थर्ड फॉर्म बनाई होगी तो यहां से ही कुछ खींचा होगा उस वर्ब को जिसमें से आईएनजी लगा हुआ है, तो बनी बात है ड्रिवन है तो ये ड्राइव रहा होगा। क्लियर हो गई बात। फिर से आपका सेंटेंस बन गया बिल्कुल सही। क्या बना है, मतलब अगर ये पैसिव है तो इसका Active होगा I am not driving a car, अगर ये पैसिव है तो उसका Active बनाया I am driving a car. Clear होगी बात दोस्तों। अब देखो लास्ट क्वेश्चन अपना इसमें भैया क्वेश्चन मार्क वाला है, क्वेश्चन मार्क है तो पहले तो पहचान लो भैया Active में भी होता है पैसिव में भी होता है दोस्तों। तो हमें दिख रहा है कि भैया क्वेश्चन मार्क है तो शुरू में लगा है वर्ब, बिल्कुल सही, पहले चेक कर लेना अच्छे से, ठीक है। तो हमें ये तो मालूम है कि इतना हमें सॉल्व करना है पहले तो।
ये देखो यहाँ पे बीइंग भी लिखा हुआ है और इज भी लिखा हुआ है, तो इज और बीइंग मतलब फिर से लास्ट स्टेप है। ऊपर जाएंगे तो हम यहां से आईएनजी हटा देंगे और ये दिख रहा है वर्ब की थर्ड फॉर्म है, तो बनी बात अब आप ये समझ चुके होंगे कि बी हटेगा, आईएनजी और ड्राइव यहाँ पर ड्राइविंग बन जाएगा। अब तो आपको ये समझ में आ चुका है, ये दोनों मिल करके यहाँ पर ये बन जाएंगे। क्लियर, बीइंग आपका हट गया, ड्रिवन भी आपका सॉल्व हो गया, बाय ऊपर जाएगा नहीं, मी को आप यहाँ लेकर के आओगे तो आई लिखोगे, ठीक है, अकार को इधर ले जाओगे तो इधर आकार लिख दोगे तो ये भी सॉल्व और ये भी सॉल्व हो गया। क्लियर हो गई बात। अब सिर्फ क्या बचा है, लेकिन क्वेश्चन मार्क तो नहीं हटता ना, तो क्वेश्चन मार्क तो अभी भी लास्ट में रहेगा और उसके लिए जरूरी है कि फिर वर्ब शुरू में ही रहे। तो आपने जो वर्ब यहां लिखी हुई है, जब ये ऊपर जाएगी, जब ये नी-, ये वाला पोर्शन है ना अपना नीचे वाला, तो जब ऊपर जाओगे तो सिर्फ इनमें से एक मिलेगा ऑप्शन। अब फिर से हमारे पास इज एम आर ही बचे हुए हैं, इज एम आर ही बचे हुए हैं, तो किससे चुनेंगे आप? आई से चुनेंगे। और आई क्या लेगा भैया यहाँ पे एम, यानी कि आंसर बन चुका है am I driving a car, question mark के साथ। क्लियर हुआ गाइस? तो दोस्तों फिर से कुछ क्वेश्चंस दिए मैंने, अगेन आप देखो आपको सीखना हो ना तो पहले तो आप इन्हें स्टॉप करो, देखो मैं हट गया हूं, स्टॉप करो और तुरंत के तुरंत इन्हें पहले सॉल्व करो, ठीक है। होप सो कर लिया होगा। वापस से आइए वापस से शुरू करते हैं इनको। पहले तो पहचानना है कि भैया कहाँ है ये, क्या है, क्योंकि चेंज द वॉइस आएगा और अपने को तुरंत तुरंत पहचाना पड़ेगा। भैया हमने पहला क्वेश्चन देखा, यहाँ पे लिखा हुआ है हैज बीन, और मैंने आपको बताया था कि चाहे आपका हैज हो चाहे हैव हो, पहली बात तो ये प्रेजेंट होता है तो टेंस तो चेंज नहीं होगा, हैड नहीं ढूंढ सकते ऑप्शन में, हैज हैव ही रहेंगे। अगर ये Active है, बनाना इनका Passive है, तो मैंने क्या कहा था, हैज हो हैव हो कुछ भी हो, डिपेंड करता है उधर से क्या आया सिंगुलर प्लूरल, और साथ में क्या लगाना पड़ता है बीन। क्लियर, ये होता है हैज और हैव के लिए, ठीक है। ये तो हम समझ गए भैया। और क्या यहाँ पे लिखा है, बाय भी लिखा हुआ है, बीन लग गया मतलब सेंटेंस Passive में है, अपने को बनाना है इसका बिल्कुल उल्टे की तरफ Active है। तो जब आपको हैज और हैव बीन मिलते हैं तो ऊपर जाओगे तो क्या गायब हो जाएगा, बीन गायब हो जाएगा, ऑब्वियस है बीन गायब, क्योंकि वो तो Passive में लगाया था। तो भैया ऊपर जाते वक्त बीन तो गायब, क्लियर हो गई बात, ये चीज आप समझ गए। ऊपर जाते वक्त बाय भी गायब, ये भी क्लियर हो गया, ठीक है। ये बनी बात है, स्टोलन है तो ये वर्ब की थर्ड फॉर्म होगी, क्योंकि Passive में वर्ब की थर्ड फॉर्म उसकी पहचान होती है, ठीक है भैया। हमने कुछ चीजें गायब कर ली, जो बचा अब हर यहाँ ऑब्जेक्ट में, अब आपको ये भी पता है कि सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट में बताया था, शी लिखते हैं सब्जेक्ट में तो उसे ऑब्जेक्ट में लिखते हैं हर, तो ये ऑब्जेक्ट की जगह इसलिए हर है। इधर ले जाओगे तो क्या बना दोगे इसे, शी, तो आपने हर को भी सॉल्व कर लिया। बनी बात है माय बुक यहां पर है, ये उस तरफ जाएगा तो लास्ट में आप यहाँ पे माय बुक लिख दोगे, ठीक है। हमने इतना सारा सॉल्व कर लिया है, अब सिर्फ दो चीजें बची हैं, ये देखो काटते चले आओ जो आपको सॉल्व होते चले आए। अब हैज ऊपर जाएगा, चाहे हैज हो चाहे हैव हो, ऊपर जाएगा तो दो ही ऑप्शन देगा भैया, हैज हैव, ये हैव भी होता तो भी दो ऑप्शन देता है, ये भी है तो दो भी, दो ही ऑप्शन देगा। तो हमने लिख लिया भैया हैज और हैव। अब डिपेंड करता है कि साइड में क्या, शी सिंगुलर, आपको मालूम है सिंगुलर के लिए हैव लगता नहीं है, हैज लगता है, तो हैव भी हटा दो, शी हैज हो गया भाई। क्लियर, आपने ये भी सॉल्व कर लिया। अब बचा ये वर्ब की थर्ड फॉर्म, इसे क्या लिख दूं, स्टील लिख दूं, हाँ, चोरी ऐसे लिखोगे, स्टील, ये तो स्टोलन था। अब इसके लिए आपको एक चीज समझनी पड़ेगी, ठीक है, यहां पर ही ग्रामर आपकी इस्तेमाल होती है दोस्तों, बहुत ध्यान से देखिएगा। अभी आप जो वर्ड लिख रहे हो ना यहाँ पे, वो एच वर्ड है। थोड़ा समझाता हूं, बहुत अच्छे से फोकस करिए। देखिए एच वर्ड, एच वर्ड यानी कि परफेक्ट वर्ड, इन्हें दोनों नाम से जाना जाता है। ये आपको याद करने का तरीका बता रहा हूं मैं। एच वर्ड कौन कौन से होते हैं, जैसे कि मैंने आपसे कहा भी है, देखो हैज होता है, हैव होता है और हैड होता है, ये एच वर्ड होते हैं। इनमें से ये जो दो ऊपर के दिख रहे हैं ये आपके प्रेजेंट में इस्तेमाल होते हैं, ये नोट कर लेना अच्छे से, कहीं पर भी लिख रहा हूं जैसे मैं वैसे ही लिख लेना। और हैड जो होता है ये पास्ट के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। इन्हीं को परफेक्ट वर्ड भी कहा जाता है। क्यों? जो एच वर्ड होता है, एच वर्ड होता है, एच वर्ड, इसीलिए एच वर्ड नाम है और इसीलिए परफेक्ट है, परफेक्ट के लिए इस्तेमाल होता है। ये जितने भी आपको वर्ड दिख रहे हैं, हाँ, प्रेजेंट में दो वर्ड है तो मैंने बताया था, ये वाला सिंगुलर है और ये वाला उसका प्लूरल है, और ये हैड तो अपने आप में ही सिंगुलर और ये प्लूरल भी होता है। सारी इंफॉर्मेशन हुई। अब आपको क्या सीखना इसमें रह गया था, आप इनमें से कोई भी एच वर्ड लिखो, चाहे प्रेजेंट के लिखो चाहे पास्ट के लिखो, वो अलग बात है, लेकिन आप इनके बगल में जब भी कोई वर्ब लिखेंगे वो हमेशा थर्ड फॉर्म की ही होनी चाहिए। क्लियर हुई बात? हमेशा थर्ड फॉर्म ही होना चाहिए। अब यहां देखिए, तो क्या अब ये थर्ड फॉर्म थी तो क्या ये वापस से थर्ड फॉर्म ही लिखनी पड़ेगी? हाँ, क्यों? क्योंकि आपने यहाँ पे एच लिखा है और एच के बगल में कौन सी फॉर्म आती है भैया? ये थर्ड फॉर्म आती है। अब ये मत सोचना सर पैसिव में भी तो थर्ड फॉर्म था, फिर यहां पर भी थर्ड फॉर्म है, तो फिर अंतर कैसे रह जाएगा? अंतर इस बीन की वजह से रह गया है। समझ में आई बात? वहां बीन नहीं है, यहां पर बीन लिखा हुआ है। और फिर भी अगर बीन के बारे में जानना है तो मैं आपको समझाता हूं। देखो तीन फॉर्म होती है, कौन कौन सी? बीन भी वर्ब की थर्ड फॉर्म ही है। कैसे? देखिए आपने सुना बी, बी होती फर्स्ट फॉर्म। आप जब इसे सेकंड बनाते तो आप लिखते हैं वॉज, और जब आप इसे थर्ड बनाते तो आप लिखते हैं इसे बीन, और जब आप इसे फोर्थ बनाते तो आप लिखते हैं बीइंग। याद है ना, आईएनजी बताया था मैंने, be was been being. Clear होगी बात? इस तरह से ये चार चीजें चलती हैं। तो बीन भी तो थर्ड फॉर्म थी, तो सर फिर यहां पर तो आपने दो दो थर्ड फॉर्म लिख दी, हमें तो पैसिव में एक ही की जरूरत होती है। तो भैया ध्यान से सुनिए, ऐसा क्यों होता है। आपने यहाँ पे एच वर्ड लिखा हुआ है, अब मान लो कि एच वर्ड को बिल्कुल फर्क ही नहीं पड़ता भैया कि वो एक्टिव में है कि वो पैसिव में है, उसको तो उसका थर्ड फॉर्म चाहिए। तो जब वो ऊपर था तब भी उसे थर्ड फॉर्म चाहिए था, इसीलिए इस क्वेश्चन में यहां पर स्टोलन लिखा होगा। क्लियर है? क्यों? क्योंकि ये एच के हिसाब से था। लेकिन जब आपने उसे नीचे लेकर के आए तो ध्यान से देखिए, एच के हिसाब से तो आपने वर्ब की थर्ड फॉर्म ये बीन लगा चुके हो आप, लेकिन आपने फिर से क्यों लिखा? क्योंकि पैसिव के लिए भी तो चाहिए। पैसिव अपना काम अलग करेगा, एच अपना काम अलग करेगा, इसलिए इस तरह से ये मैन्युफैक्चरिंग होती है सेंटेंसेस में। मेरी बात समझ में आई आपके? मैंने क्या कहा आपसे? एच चाहे एक्टिव में लिखो चाहे पैसिव में लिखो, उसको उसका वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए। इसीलिए देखो जरा ऊपर भी स्टोलन लिखा हुआ है मैंने।
ये बात क्लियर हुई? ऊपर ही मैंने स्टोलन लिखा है। और जब ये नीचे आया तो क्योंकि ये पैसिव में जा रहा था अपने साथ कुछ जोड़ता है, तो बीन ही क्यों जोड़ा, बी और बीइंग क्यों नहीं जोड़ा? क्योंकि एच की प्रॉपर्टी थर्ड फॉर्म, इसीलिए उसने बीन ही लिया अपने साथ। तो ये तो एच को सेटिस्फाई कर गया बस कि एच के लिए था, हमारा पैसिव के लिए कहां आया? पैसिव के लिए भी तो चाहिए हमें, तो पैसिव के लिए हमें अलग से लिखना पड़ा और इसी वजह से स्टोलन वापस से रिपीट हो गया। क्लियर होगी बात? लेकिन जब अपन एक्टिव में गए तो अपन ने बीन हटा दिया, क्योंकि अब हमको एच के लिए जरूरत नहीं अलग से लगाने की, उसी में से काम हो गया। क्लियर हुआ? तो मेरे ख्याल से हमारा बन गया she has stolen my book. आपको दिख रहा होगा, खत्म। जरा सा इधर उधर से लो भैया, इसको पहचानो जरा फटाफट से, किसमें एक्टिव में है कि पैसिव में? हैज दिख रहा है, लेकिन क्या बीन दिखा? बीन होगा तो पैसिव होगा, बीन नहीं तो पैसिव नहीं। सीधी यही दो ही तो स्टेप है, इतना सोचने की जरूरत ही नहीं है आपको। बीन लग जाए तो पैसिव है, नहीं है तो एक्टिव है। अगर ये एक्टिव है तो बनाना है इसका पैसिव है। पैसिव बनाने का तरीका क्या भैया? अच्छा, अब यहां पर क्वेश्चन मार्क भी है, इसीलिए तो शुरू में ये वर्ब भी है, समझ गए? वर्ब होती है ये, ये ध्यान रखिएगा। तो ये तो हमें क्लियर हो गया कि भैया वर्ब तो शुरू में ही रहेगी, क्योंकि क्वेश्चन मार्क तो नहीं हटेगा, तो वर्ब तो शुरू में होनी ही होनी है, ये भी आपको समझ में आ गया। अगर वर्ब में शुरू में होनी है तो ठीक है भैया, अब ये वर्ब नीचे आएगी तो दो ऑप्शन देगी, एक्टिव नीचे आता दो ऑप्शन देता है, हैज हैव, तो हमने लगा दिया भैया, या तो हैज आएगा या तो हैव आएगा। अब डिपेंड करता है, इसको यहां पर छोड़ दो, इतने को सॉल्व करो। स्टोलन दिख रहा है, अब ये स्टोलन यहां पे वर्ब की थर्ड फॉर्म है, क्यों है? क्योंकि आपने एच लिखा हुआ है। फर्क नहीं पड़ता कि हैज आपने शी के बाद लिखा है कि शी के पहले लिखा, अगर हैज लगा तो वो अपनी थर्ड फॉर्म लेता ही लेता है। तो ये अभी एक्टिव है और ये थर्ड फॉर्म एच की वजह से है, ये तो आप समझ गए होंगे जो मैंने ऊपर आपको समझाया था, ठीक है। अब देखो दोस्तों, तो ये अब ये जो भी वर्ब की थर्ड फॉर्म हो, सेकंड फॉर्म हो, फोर्थ फॉर्म हो, उससे फर्क नहीं पड़ता है, तो वर्ब और फिर इस तरफ ये सब्जेक्ट और फिर इस तरफ ये पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट, तो माय बुक उठ करके यहां आ जाएगा। और आपको पता है ना, आप माय बुक को आगे नहीं रख सकते, आगे रख दोगे तो फुल स्टॉप लगेगा, लेकिन हमें क्वेश्चन मार्क बनाना है, तो क्वेश्चन मार्क होने के लिए मस्ट है कि वर्ब तो शुरू में ही रहेगा। तो आपको माय बुक को बाद में, तो माय बुक हमने इधर रख दिया, शी को उठा के इधर रखोगे, अब शी सब्जेक्ट में तो शी है, उधर जाएगा तो क्या बन जाएगा, हर, और उससे पहले आप क्या लगा दोगे, बाय। क्लियर हो रही बात? और यहां देखो आप एक्टिव में हो, हैज को लेकर के जब नीचे जाओगे तो बीन भी लगाना पड़ता है दोस्तों। तो यहां देखिए, अब इनमें से एक पहले चुन लो, तो माय बुक, एक book singular, answer has, have हटा दो, तो हैज माय बुक। लेकिन हैज के साथ पैसिव की पहचान क्या है, आप क्योंकि पैसिव में हो तो बीन लगाना पड़ेगा, तो यहां लगा दोगे बीन। क्लियर होगी बात? और अब हमें चाहिए वर्ब की थर्ड फॉर्म जो पैसिव के लिए होगी। ये बीन वर्ब की थर्ड फॉर्म आई है इस एच के लिए जो मैंने अभी अभी बताया था आपको, ये देखो, ये देखो, क्लियर हो रही बात? तो ये अभी एच के लिए आया है। अब वर्ब की थर्ड फॉर्म ये कहां से आएगी पैसिव के लिए, ये स्टोलन को वापस से स्टोलन ही लिख दोगे यहां पर, तो बन गया आपका answer has my book been stolen by हर। ठीक है दोस्तों, चलिए इस क्वेश्चन को अब करके देखते हैं। तो आपको दिख रहा है कि इसमें वॉज लिखा है और इसमें बाय लिखा है। अब आपने ये लाइन मेरे से पढ़ी हुई है, अभी थोड़ी देर पहले मैंने पढ़ा है कि जब वर्ब की सेकंड फॉर्म या डिड होता है <clears throat> डिड होता है और ये Active होता है तो उसका पैसिव कैसे बनाते हैं, उसको वॉज या वर में चेंज करते हैं। अगर वॉज या वर ही लिखा मिल जाए और कह दे कि यही Active है तो इसको पैसिव कैसे बनाते हैं, वॉज या वर तो रहता है, साथ में बीइंग भी रहता है। क्लियर होगी बात। अब इसमें हमें बीइंग तो नहीं दिख रहा है, वॉज दिख रहा है। अगर ऐसा है तो मतलब ये वाली स्टेप है, और यहां पर बाय लगा है तो इस स्टेप में भी ये पैसिव में है। क्यों? क्योंकि देखो ये स्टेप वॉज या वर वाली, भाई अगर मैं आपसे ये कहता हूं, यहां देखो ना दो पोर्शन, जब मैं आपसे ये कहता हूं कि वॉज लिखा हुआ पैसिव भी हो सकता है क्योंकि वो उसके लिए पैसिव है इस वाले के लिए, और वॉज लिखा हुआ Active हो सकता है, तो आप क्यों नहीं पूछ रहे हो मेरे से कि सर ये कैसे हो सकता है कि वॉज लिखा हुआ Active भी है पैसिव भी है? ऐसे हो सकता है, वॉज लिखा होगा लेकिन उस सेंटेंस में बाय नहीं होगा, तो समझ जाना कि ये वाला वॉज Active वाला है। वॉज लिखा होगा और उसमें बाय लिखा होगा तो समझ जाना ये वाला पैसिव वाला है। ठीक है, और ये देखो ये दोनों बिना बीइंग वाले हैं, समझ गए। अगर वॉज बीइंग लिखोगे तो तो ये बिना बाय के हो ही नहीं सकता, इसमें बाय तो होगा ही होगा, तभी तो ये, ये वाला स्टेप बनेगा। और ये देखो सिर्फ पैसिव होता है, ये ये सिर्फ Active होता है, लेकिन ये बीच वाली लाइन पैसिव भी होती है Active भी होती है। तो कैसे मालूम चलता है? बाय होने और ना होने पे मालूम चलता है। क्लियर होगी इतनी बात? बहुत बढ़िया। ठीक है, इस बात को भी नोट कर लेना, तो डाउट रहता है बहुत लोग को ये भी। चलो दोस्तों, तो अब देखो हमने क्या कहा कि हमारे पास वॉज है, सेकंड वाली स्टेप थी, मैंने आपसे कहा सेकंड वाली स्टेप है, ऊपर जाएंगे तो क्या क्या मिलता है, डिड मिलता है और आपकी सेकंड फॉर्म बनाना पड़ता है। तो अब देखो भैया ये चीज और ये बाय हटा दो, हम जा रहे हैं ऊपर Active बनाने, हर यहां आ जाएगा, शी बन जाएगा, हर खत्म, वर्क यहां से हट करके इधर चला जाएगा, इधर लिख दोगे आप इसे, वर्क खत्म। ठीक है, नॉट कभी हटता नहीं, नॉट को नॉट रहने देंगे। फिनिश्ड अभी पैसिव में है तो ये वर्ब की थर्ड फॉर्म रहा होगा। अब ये वॉज जब ऊपर जाते हैं तो दो ऑप्शन है, डिड और ये बनाना, तो अभी तो कुछ नहीं, तो हम डिड ही बनाएंगे यहां पर इसे। ठीक है, और ये फिनिश ऊपर आएगा। अब आप मुझे बताओ कि इसे मैं फिनिश लिखूं या मैं इसे फिनिश्ड लिख दूं, इसे कैसे डिसाइड करेंगे कि अब इसमें क्या लिखना है? क्योंकि भैया सेंटेंस पास्ट में है तो कई लोग को लगता है सर डिड भी होना चाहिए और फिनिश्ड भी होना चाहिए, सर सेकंड फॉर्म तो जरूरी है। नहीं भैया ऐसा नहीं होता है, अगर आपने एक बार सेकंड फॉर्म लिख दी है तो बार बार सेकंड फॉर्म नहीं लिखी जाती है। मेरे बात समझ में आई? एक बार सेकंड फॉर्म लिख दी तो दोबारा आप सेकंड फॉर्म नहीं लिखेंगे, दोबारा आप उसे फर्स्ट फॉर्म में ही लिखेंगे, यानी फिनिश ही लिखना पड़ेगा। सिर्फ फिनिश्ड लिखा हुआ है तो काट देना, पक्का ऑप्शन में होता ही होता है ये। क्लियर होगी बात? तो ये फिनिश रहेगा, फिनिश्ड नहीं होगा। रीजन, जब आप एक बार देखो फर्स्ट फॉर्म के साथ फर्स्ट फॉर्म अलाउड है, सेकंड फॉर्म के साथ सेकंड फॉर्म अलाउड नहीं है, सेकंड फॉर्म के साथ सिर्फ फर्स्ट फॉर्म अलाउड है। इस बात को भी कहीं ना कहीं नोट कर लो। क्लियर हुआ गाइस? ठीक है दोस्तों, चलिए फिर से देखते हैं इन क्वेश्चंस को, समझते हैं। अब आपको दिख रहा है पहला क्वेश्चन है I had, ठीक है, नॉट नहीं हटता। अब आप ये चीज अच्छे से समझ चुके हैं।
दूसरी बात ये पता करना है कि Active है कि Passive है। बनी बात है, आपने सीखा है हैड, जब अपन हैड लिखते हैं तो हैड अगर Active में है Passive में जाने के लिए उसमें क्या लगाया जाता है, हैड तो हैड ही लिखा जाता है, मैंने आपको बताया था हैड चेंज नहीं होता, बस साथ में बीन और लगा दो। इसमें बीन नहीं दिख रहा है, इसका मतलब ये, ये वाली स्टेप नहीं है, पहली है, पहली है तो दूसरी में आना, मतलब बीन लगाना है। तो भैया हैड भी बदलता नहीं तो हैड को तो हैड ही लिखना पड़ेगा, और हैड के इस तरफ ही नॉट रहेगा और फिर ही क्या आ जाएगा यहाँ पर, बीन आ जाएगा। तो आपने ये तो सॉल्व कर लिया हैड और नॉट को। क्लियर होगी बात। अब हाँ, ये एच वर्ड है इसीलिए आपने बीन लिखा है वर्ब की थर्ड फॉर्म। अभी Passive के लिए वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए और वो कहां से मिलेगी, ये कंप्लीटेड, ठीक है, तो ये कंप्लीटेड वापस से कंप्लीटेड ही लिखाएगा। क्लियर होगी बात, वापस से कंप्लीटेड ही लिखाएगा। आपने ये भी सॉल्व कर लिया। अब बचा ही क्या है भाई, हैड हो चाहे कंप्लीटेड हो, है तो पूरी की पूरी वर्ब। आई आपका सब्जेक्ट था और द असाइनमेंट आपका ऑब्जेक्ट था, द असाइनमेंट आगे आ जाएगा और आई उधर जाएगा। आई सब्जेक्ट में मी है, उस तरफ रखोगे, आई है यहां पर, इधर रखोगे तो क्या बनाना पड़ेगा, मी, और उससे पहले क्या लगाना पड़ेगा, बाय, बन गया। ठीक है, the assignment had not been completed by me, ये क्वेश्चन हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन हमारे पास ये वाला है, my uncle will pay my tuition fee. आपको फिर से पता करना है कि Active है कि Passive है। अब आपको विल दिख रहा है। अब मैंने विल के लिए क्या पढ़ाया था, मैंने कहा था आपसे कि विल हो चाहे शैल हो, अगर ये Active में है जब Passive में जाता है तो मालूम है ना चेंज नहीं होते हैं। विल लिखा है तो विल ही लिखना पड़ेगा, शैल लिखा है तो शैल ही लिखना पड़ेगा, लेकिन अंतर के लिए क्योंकि आप Passive में हो क्या लगाना पड़ता है, बी लगाना पड़ता है। तो ठीक है भैया, विल का तो विल ही कॉपी हो जाएगा एज इट इज, आपको मालूम है चेंज नहीं होने वाला है, और बी भी लगी जाएगा क्योंकि वो उसकी पहचान है। ठीक, अब क्या बचा इसमें फटाफट से देख लेते हैं। तो हमें दिख रहा है कि विल और पे ये दोनों की दोनों ही वर्ब है। पे करना, किसी को कुछ कर रहे हो तो पे करने का मतलब कुछ क्रिया कर रहे हो, पे करने की क्रिया करना, तो क्रिया हो गया, क्रिया हो गया तो ये सब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है, तो माई ट्यूशन फी आगे आ जाएगा, माई ट्यूशन फी। भाई इसके सिंगुलर प्लूरल होने से विल को फर्क पड़ता ही नहीं है, मैंने आपको बता दिया था। और माय अंकल उठ करके पूरे इधर चले जाएंगे भैया, माय अंकल। और यहां ध्यान से देखो दोस्तों, ये माय है, है ना, माय है, उससे फर्क नहीं पड़ेगा, आय होता तो फर्क पड़ता, ये माय, तो माय अंकल इधर आ गए। अब भैया देखो विल के लिए भी अपन ने पूरा सॉल्व कर लिया, माय अंकल भी पूरा सॉल्व हो गए, माय ट्यूशन फी भी हो गई है, लेकिन अभी भी Passive की एक पहचान होती है और वो उसकी थर्ड फॉर्म होती है, वो कहाँ है, तो पे एक ही वर्ब बची है, इसको नीचे उतारोगे तो क्या लिख दोगे, पेड। क्या बन गया आंसर भैया, my tuition fee will be paid by, हाँ बाय बचा हुआ है वर्ब की थर्ड फॉर्म के बगल में, बाय माय अंकल। क्लियर होगी बात, बहुत बढ़िया। एक और देख लो भैया क्वेश्चन फटाफट से, ये रहा। पहले तो पहचानना आपको Active है कि Passive है। शैल दिख रहा है, लेकिन शैल है, शैल है, शैल है, लेकिन क्या बी होना चाहिए, बी हुआ तो Passive है, नहीं हुआ तो Active है। क्या बी दिखा, नहीं। देख रहे हो आप चुटकियों में पहचान लोगे अगर आपने मेरा वो पहला चार्ट अच्छे देख लिया, पहला पन्ना ही सबसे जरूरी है जो मैंने आपको बताया है। ठीक है भैया, शैल दिख गया लेकिन बी नहीं दिखा, मतलब ये Active है, मतलब मुझे इसका Passive बनाना है। तो जब मैं Passive बनाऊंगा, अब और क्या क्या है ध्यान से देखो, चाहे शैल हो चाहे विल हो, कुछ भी हो, है तो ये modal verbs, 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 verbs की एक टाइप है, वर्ब है। अगर ये वर्ब है तो लास्ट में तभी तो क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, और क्वेश्चन मार्क अपन हटाते नहीं है, तो क्वेश्चन मार्क तो एज इट इज रहेगा। Question mark as it is रहेगा तो शुरू में तो वर्ब ही रहेगा, और शुरू में एक ऐसी वर्ब लिखी शैल जो मैंने आपको बताई थी, ये चेंज नहीं होती तो एज इट इज चिपका दो, शैल का शैल रहेगा। ये आपने सॉल्व कर लिया, क्लियर होगी बात। अब ये वर्ब शुरू में है इसलिए क्वेश्चन मार्क लास्ट में रहेगा, जो बचा है उसमें सॉल्व कर दो। हैव और डन आपको दिख रहा है ये दोनों के दोनों वर्ब ही हैं, तो ये सब्जेक्ट हो गया, ये ऑब्जेक्ट होगा। आवर होमवर्क उठ करके इधर आ जाएगा, भाई आवर होमवर्क इधर आ गया। वी, अब सब्जेक्ट में वी लिखते हैं, याद करो सब्जेक्ट में वी लिखते हैं तो ऑब्जेक्ट में अस, तो इस वी को यहाँ पे उठा करके आप अस लगा दोगे, उससे पहले आप बाय लगा दोगे। क्लियर होगी बात। अगर शैल लिखा है तो कैसे पहचान होगी कि ये पैसिव में, अभी तो सेम सेम दिख रहा है, कैसे पहचान होती है पैसिव में? बी लगाना पड़ता है। तो बस ये शब्द छोड़ो और इसके बाद यहाँ पर बी लगा दो, तो लो भैया पैसिव में भी आ गया। लेकिन पैसिव की पहचान उसकी वर्ब की थर्ड फॉर्म से भी होती है, तो आपको दिख रहा है। अब आपने सब कुछ तो सॉल्व कर लिया, कुछ और बचा? शैल वी हैव डन, हाँ हाँ हाँ, लेकिन अब यहाँ पर देखो जरा, शैल हैव, यहाँ पर सिर्फ शैल नहीं था, मतलब ये, ये वाली कैटेगरी नहीं है। आपको मैंने एक और चीज पढ़ाई थी, याद करो, विल हैव करके और शैल हैव करके। जब विल हैव शैल हैव लिखा हो तो विल हैव शैल हैव ही लिखते हैं नीचे भी, ठीक है, विल हैव शैल हैव ही लिखते हैं, लेकिन साथ में क्या जोड़ देते हैं उसमें, बीन जोड़ दिया जाता है। क्लियर होगी बात। तो अब हमें अगर इसमें सिर्फ शैल होता तो, तो जो मैं बना रहा था वो सही था, लेकिन इसमें शैल हैव लिखा हुआ है, ठीक है, शैल भी हैव भी है, मतलब इसमें बी नहीं लगने वाला है, इसमें बीन लगने वाला है, और शैल के साथ हैव भी रहेगा ही रहेगा। ठीक है दोस्तों, हैड तो नहीं लिख सकते क्योंकि टेंस चेंज नहीं कर सकते, हैज भी नहीं लिख सकते, क्यों क्यों नहीं लिख सकते भैया? क्योंकि हर चीज अभी प्लूरल चल रही है। तो shall our homework have done, ठीक है, हैव बीन डन, बीन भी लगेगा इसमें, आपको मालूम है ना, क्योंकि शैल हैव के साथ बीन लगाना पड़ता है और वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए तो क्या लिखोगे यहाँ पे, डन। तो क्या बन गया, बन गया, क्या बना, shall our homework have been done by us. Clear हुआ दोस्तों। चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। ठीक है दोस्तों, आइए इन क्वेश्चंस को भी कर लेते हैं। अब आप देख रहे हो I can solve these sums. अब आपको इसमें कैन तो दिख रहा है, अब मैंने आपको बताया था जितने ही मॉडल्स होते हैं, है ना, जैसे कि कैन हो गया, विल हो गया, शैल हो गया, जो आपने पढ़ा ना वही है। अगर ये एक्टिव में है तो इसका पैसिव कैसे बनाते हैं, आपको कैन को कैन ही लिखना है, विल को विल ही लिखना है, शैल को शैल ही लिखना है और साथ में बस बी लगा देना है, ये याद है ना। और मैंने कहा इनको चेंज मत कर देना, कैन से कुड नहीं होना चाहिए, विल से वुड नहीं होना चाहिए। अगर वुड लिखा हुआ है एक्टिव में तो फिर आपको पैसिव में भी उसे वुड ही लिखना है और फिर उसके साथ फिर से बी लगा देना है। मतलब ये बिल्कुल अलग अलग चीजें हैं, बहुत ध्यान से देख लो। बस आपस में चेंज नहीं होते ये। वुड है तो वुड ही उतरेगा, कैन है तो कैन ही उतरेगा, विल है तो विल ही उतरेगा। तो कैन है भैया तो कैन ही उतरेगा, साथ में बी और लग जाएगा। भैया आ गए हम पैसिव में, क्योंकि अभी पैसिव में बी नहीं दिख रहा है ना, मतलब पैसिव में नहीं है। अब पैसिव में आ गया, मतलब ये Active था, हमने इसका पैसिव बनाना शुरू कर दिया। आई यहाँ है शुरू में, लास्ट में चला जाएगा मी बन के, उससे पहले आप बाय लगा दोगे, खत्म कहानी। कैन की भी खत्म हो गई। वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए, इसी सॉल्व को नीचे खींच करके, क्योंकि वर्ब है ना भाई, ये तो सॉल्व कर लिया, अब यही तो बचा है, ठीक है। सॉल्व को नीचे खींच करके वर्ब की थर्ड फॉर्म कैसे बनाओगे, सॉल्व्ड लिख दोगे, और दीज सम्स जो लास्ट में पड़ा हुआ है उसे ला करके यहां पर रख दोगे, दीज सम्स। अब देखो ये भले प्लूरल, लेकिन क्या कैन को कोई फर्क पड़ने वाला है? नहीं, क्योंकि ये इसको लेना देना नहीं होता, ये सिंगुलर भी होता है प्लूरल भी। क्या बन गया, these sums can be solved by me. एक और क्वेश्चन देख लो भैया, ऑल लेसन शुड बी दिख रहा है। अब आपने यहीं पे ये देखो, ये क्वेश्चन यहीं पे आपने पहचान लिया कि भैया ये पैसिव में है और ऊपर से बाय भी लिखा हुआ है, ठीक है। तो मतलब हमें जाना है Active में ऊपर की तरफ, तो बस शुरू कर दो भाई, बाय हटा दोगे आप, भाई बी भी हटा दोगे तो शुड तो चेंज नहीं होता, ऊपर तो शुड ही रहेगा वो, लेकिन बी तो हमने लगाया होता है पैसिव में, लेकिन अब हम जा रहे हैं Active में तो हमें नहीं लगाने की जरूरत है, ठीक है। ये लर्न्ड लिखा हुआ है, मतलब ये वर्ब की थर्ड फॉर्म है, इसको आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आप कौन सी बनाओगे, शुड तो अपने आप में सेकंड फॉर्म होती है, ये आपको पता है। अगर आपने सेकंड फॉर्म लिख दी तो क्या आप वापस सेकंड फॉर्म लिख पाओगे? नहीं लिख पाओगे ना। अब आपको इसे कौन सी फॉर्म लिखना पड़ेगा फर्स्ट, तो ये जो वर्ब है ये ऊपर आएगी और आप इसे लिखना पड़ेगा, अब आपको इसे लर्न, ये बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा, कई लोग लर्न वगैरह लिख देते हैं, वो नहीं होने वाला है इसमें, ठीक है, क्योंकि वर्ब की सेकंड फॉर्म अब भी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था। कुछ कुछ पॉइंट हमेशा याद रखिए। बाय हट जाएगा क्योंकि पैसिव में था, अब हम Active में जा रहे हैं, तो भैया हमने ये भी सॉल्व कर लिया, हमने बी भी, बी ऊपर नहीं जा सकता, बाय नहीं। अब स्टूडेंट्स जो इधर है वो इधर आ जाएगा, स्टूडेंट्स ये यहां से इसको हटा लो, स्टूडेंट्स, ठीक है, और ये ऑल लेसन्स उठ करके लास्ट में चला जाएगा, तो ऑल लेसन्स क्या आंसर बन गया भैया, students should learn all lessons. Clear है गाइस? अब अपन चलते हैं अगले कॉन्सेप्ट की तरफ। अगला कॉन्सेप्ट क्या है, बहुत ध्यान सुनिएगा। एक वर्ड आता है जिसे कहते हैं, कुछ सेंटेंस आते हैं जो टाइप में आते हैं, इंपेरेटिव सेंटेंस होते हैं, है ना। अब इंपेरेटिव सेंटेंस क्या है, आप Grammar में बहुत बार सुनने वाले हो, तो एक बार इन्हें सुनकर खत्म कर लो। जैसे कि आप कभी किसी क्वेश्चन में देखो कि कमांड है, कभी किसी सेंटेंस में हमें ऑर्डर की बात कही गई है, कोई हमें ऑर्डर दे रहा है, या कभी किसी ने रिक्वेस्ट की हुई है किसी में, या कोई एडवाइस देने की कोशिश कर रहा है, तो आप देख रहे हो इस तरह के सेंटेंसेस को ही, है ना, कि किसी ने हुक्म दिया, किसी ने रिक्वेस्ट कह दी, भाई प्लीज कर रहा है कोई, कोई हमें अपनी राय दे रहा है, सजेशन दे रहा है, एडवाइस कर रहा है, कमांड दे रहा है, है ना। तो इस तरह के वर्ड्स में, इस तरह की जो सेंटेंस होते हैं उन्हें हम इंपेरेटिव सेंटेंस कहते हैं। तो बात है कि हमें आखिर करना क्या है, तो करना क्या है दोस्तों, आपको पहले अब सेंटेंस को पढ़ना है, पहचानना है कि वो इनमें से कौन सा है। हमें ये नहीं पता करने की एग्जैक्ट जरूरत नहीं कि वो ये है कि ये कि ये कि क्या है वो, आप बस इतना पता कर लो कि वो इनमें से कोई एक है कि नहीं है। कोई रिक्वेस्ट होगी तो समझ में आ ही जाता है वहां पे। तो मान लो आपने पता कर लिया कि वो इनमें से कोई भी एक है, तो आप जैसे ही Active पता कर लो कि उनमें से ये आ गया है Active में, आपसे पैसिव बनाने के लिए कहा जाए तो याद रखिए आपका पैसिव स्टार्ट ही होगा लेट से।
आपका पैसिव कहां से स्टार्ट होगा? लेट से स्टार्ट होगा। और अगर आपने एक बार लेट लगाया है तो आपको उसमें फिर से बिल्कुल बी लगाना पड़ेगा, जैसे आपने मॉडल्स में लगाया था कैन के साथ, विल के साथ, इनके साथ। तो एक और चीज याद रखिए, जब भी आप लेट, लेट कब लगा है बहुत ध्यान सुन लो, जब इंपेरेटिव होगा, कमांड, ऑर्डर, रिक्वेस्ट, इस तरह की चीजें हम जब पहचान लेंगे, पैसिव जब बनाएंगे तो पहला वर्ड ही अपन क्या लिखेंगे? लेट। और क्योंकि ये पैसिव में है तो इसके साथ क्या लगाना पड़ेगा? बी। अब आप देखोगे मैंने बीच की जगह थोड़ी सी लंबी खाली छोड़ी है, क्यों? क्योंकि ये याद रखिए लेट और बी के बीच में जो चीज भरी जाती है वो होता है ऑब्जेक्ट। ये बात अपने पास अच्छे से नोट करके रख लो आप, ठीक है। इस जगह पर सिर्फ ऑब्जेक्ट रखा जाएगा। और ऑब्जेक्ट कहां से आता है मालूम है ना? ऐसे वर्ब ढूंढो, इस तरफ सब्जेक्ट है, उस तरफ ऑब्जेक्ट है, तो यही ऑब्जेक्ट आकर के उठ के लेट और बी के बीच में आपको रखना है। क्लियर होगी बात, है ना? जैसे, और हाँ, अब क्योंकि पैसिव है तो पैसिव भैया अपनी पहचान तो नहीं छोड़ेगा। अभी क्या चाहिए यहाँ पे? वर्ब की थर्ड फॉर्म, इसके बिना तो वो बनता ही नहीं है, है ना। ये तो आपने लेट के लिए लगाया, इनके बीच में ऑब्जेक्ट आता है और पैसिव की पहचान उसकी वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है। एग्जाम्पल <clears throat> मान लो आपको मैंने कहा शट द डोर। अब आप पहले तो ये समझो कि ये इनमें से इंपेरेटिव है कि नहीं है। भाई बनी बात है, ऑर्डर हो सकता है, क्या रिक्वेस्ट नहीं हो सकती? रिक्वेस्ट भी तो हो सकता है, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि जाओ बंद कर दो डोर को, भाई ऑर्डर भी तो हो सकता है। कैसे पता करते हैं? प्लीज जब तक ना लिखा जाए तब तक आप रिक्वेस्ट समझेंगे ही नहीं। क्या मैंने प्लीज कहा? नहीं, मैंने सिर्फ शट द डोर कहा, मतलब ये ऑर्डर है। जब प्लीज कह दूंगा तो रिक्वेस्ट होगा, प्लीज लिखा मिलेगा अगर वो रिक्वेस्ट होगा। क्लियर होगी बात, है ना? एग्जामिनर आपको पूरा पहचानने में आपकी मदद करते हैं। <clears throat> अब देखिए, तो शट द डोर लिख दिया भैया। अब मैं कैसे करूं? अब ये Active है कि Passive है? भाई हम ये तो समझ गए ऑर्डर है, ऑर्डर है तो ये Active है। कहां से शुरू होगा, इसका पैसिव बनाना है, कैसे करेंगे? तो पहले तो ये देखिए यहाँ पे शट द डोर में वर्ब कहां है? शट यही तो है, बंद करना यानी कि वर्ब। सब्जेक्ट में कुछ है ही नहीं तो बचा ये ऑब्जेक्ट द डोर पूरा का पूरा। अब आप अगर आप पहचान चुके हैं कि एक इंपेरेटिव है क्योंकि ये एक ऑर्डर है, तो इसका पैसिव कहां से स्टार्ट होता है? लेट से। तो आप सबसे पहले लिखेंगे लेट, और लेट लिख दिया तो उसके बाद क्या लिखना पड़ता है? बी। बीच की जगह को किससे भरना पड़ता है? ऑब्जेक्ट। और ऑब्जेक्ट में ऊपर में क्या लिखा हुआ है? द डोर. तो बस इसको यहां ला करके भर दोगे, ऐसे लिख दोगे लेट द डोर बी। अब भैया क्योंकि पैसिव है तो वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए, तो वर्ब की थर्ड फॉर्म कहां से आएगी भाई? यही तो एक शट एक लौता ही तो है, इसको ही नीचे उतारोगे और शट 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 वही उसकी थर्ड फॉर्म होती है, तो बन गया लो passive, let the door be shut. Clear हुई बात, है ना? एक और क्वेश्चन देखिए, <clears throat> मान लो यहीं पे लिख देता हूं, जैसे कि एक क्वेश्चन आता है post the letter at once, भाई एक बार में लेटर पोस्ट कर देना, ऐसा क्वेश्चन आता है। अब बताओ ये क्या है? ये जो भी हो, अगर मैंने आपसे कहा कि post the letter at once, इनमें से कुछ भी नहीं है तो वो ऑर्डर भी हो सकता है, कमांड हो सकता है, हमें तो उससे लेना देना नहीं कि कमांड है कि ऑर्डर है, हम इतना तो पहचान गए ना किसी ने हमसे कुछ करने के लिए कहा है, मतलब ऑर्डर हो सकता है। इंपेरेटिव है, अगर इंपेरेटिव है मतलब ये एक इंपेरेटिव Active सेंटेंस है। अब हमें इसे पैसिव बनाना है, बनी बात है, शुरू करेंगे लेट से। लेट लगा लिया तो आपको बी तो लगाना ही है, बीच की जगह को आपको ऑब्जेक्ट से भरना ही है। अब इनमें से कैसे निकालेंगे कौन सा है, तो पोस्ट कर रहे हो, कोई क्रिया कर रहे हो तो यही वर्ब है, तो फिर इसके बगल में इस तरह सब्जेक्ट में तो कुछ है नहीं, तो यही ऑब्जेक्ट है द लेटर। भाई ये अलग चीज है, ऑब्जेक्ट तो सिर्फ इतना ही है, तो द लेटर उठ कर तो यहाँ पे आ जाएगा द लेटर। ये फ्रेजल वर्ब है, है ना, इसके बारे में बताऊंगा मैं बाद में, किसी लेक्चर में पढ़ाऊंगा आपको। लेटर बी, अब हमको क्या चाहिए यहाँ पे भैया, वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए, तो ये दिख रहा है पोस्ट, यही तो आके यहाँ पे क्या बनेगा, पोस्टेड। भैया इसमें लगता है ईडी, समझ गए, तो let the letter be posted. तो सर इतना तो हमने सॉल्व कर लिया, शट द डोर कह लो चाहे पोस्ट द लेटर कह लो, ये तो एक ही बात हो गई। अब ये एट वंस का क्या करते हैं भैया, ये फ्रेजल वर्ब है और फ्रेजल वर्ब को भी कभी छेड़ा नहीं जाता है, ठीक है। फ्रेजल वर्ब कैसे पहचानते हैं, देखो इसमें एक प्रपोजिशन होता है, एक वर्ब होती है, उस तरह का काम होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर प्रपोजिशन से लगी हुई ये चीजें जो है एक्स्ट्रा, इनको कभी भी छेड़ते नहीं है, ये वैसे की वैसी ही उतार दी जाती है। क्लियर हुई बात? ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आपको मैं करवाऊंगा, आप खुद भी देखोगे, है ना। याद रखिए आपका कॉन्सेप्ट जब पूरा हो जाए तो जो बच जाता है उसको एज इट इज लिखना पड़ता है, ये इंपेरेटिव की कहानी होती है। तो इन क्वेश्चन को अच्छे देख लो, ये सब आए हुए क्वेश्चंस हैं और आपने ये तो बहुत बार देखा, तो हर तरह का एग्जाम्पल है। ये इंपॉर्टेंट था यहाँ पे जो मैंने लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए देखते हैं अगले क्वेश्चन फटाफट। अभी मैंने आपके सामने कुछ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिखे हुए हैं, जरा आप इनको एक बार देखिए और आप मुझे बताइए आप क्या कर सकते हैं ना। स्टॉप करके इसको अच्छे से करिएगा, ठीक है। आपने कर लिया होगा, होप सो, उम्मीद करता हूं आपसे कि आप सुन रहे होंगे मेरी बात, है ना, यहाँ से ऐसे निकल नहीं रही होगी इस तरफ से उस तरफ से। देखिए दोस्तों अब ये क्वेश्चन देखिए आप, पहले तो मुझे ये बताओ अगर चेंज द वॉइस आ जाए तो आपको क्या लगता है ये क्वेश्चन क्या है, Active है कि Passive है, है ना। बनी बात है, लेट लिखा है तो ये Active, ये अपना, अ, Passive हो जाएगा। गलत जवाब अगर आपने ये सोचा है तो। मैंने आपको जो बात कही थी वो ये थी, ऐसा मत सोच लेना कि ये सेंटेंस जो है ये Passive में, Passive की पहचान होगी लेट के साथ बी लिखा होगा। क्या बी है? लेट के साथ बी है इसमें कहीं? कहीं नहीं है। और अगर बी नहीं है इसका मतलब लिखा हुआ सेंटेंस आपका Active है। ये देखिए अगर आप ये चीजें पढ़ेंगे ना मुझसे, इस तरह से अगर पढ़ रहे हैं आप, तो आपको क्लियरिटी हो जाएगी कि भैया कहाँ पर ये Passive होता है कहाँ नहीं। तो बी नहीं है, लेट लिखा है, समझ जाओ कि वो एक Active सेंटेंस है। बी आ जाएगा तभी मान लेना Passive है, तो ये Active है। तो अब इसे Passive कैसे बनाएंगे? तो जो नियम है वैसे ही काम करेंगे। अगर ये Active है तो बनाओ Passive, तो भैया लेट तो अपनी जगह रहेगा, लेकिन Passive में अब उसके पास क्या होता है, बी। हाँ अब ये सही है, अब आप Passive में हो, आप समझ पाए? तो आपने लेट सॉल्व कर लिया। अब हमें बाकी चीजें सॉल्व करनी है। भैया ये लाइन होती है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट भरते हैं। ऑब्जेक्ट कैसे ढूंढते हैं? आप ऊपर वाले सेंटेंस में पहले वर्ब ढूंढ लो, वर्ब से इस तरफ जो मिलता है वो सब्जेक्ट होता है, इस तरफ जो मिलता है वो ऑब्जेक्ट होता है। तो यही ऑब्जेक्ट तो उठ करके यहाँ आ जाएगा, यानी कि हिज ब्रदर पूरा का पूरा। ये क्लियर हो गया। अब आपको चाहिए वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो यही वर्ब को खींच करके वर्ब की थर्ड फॉर्म बनाओगे, हेल्प लिख दोगे, ये भी सॉल्व हो गया, ये हो गया, ये हो गया, बचा हिम। देखो ध्यान से, लिखा हुआ हिम है, है ना। अब क्योंकि ये हिम पहले से हिम है, उसको ये हिम क्यों लिखा हुआ है? अब आप सोचोगे सर सब्जेक्ट में तो ही लिखते हैं। ध्यान सुनिए दोस्तों, यहां जो लेट है, चार शब्द याद रखिएगा, let, like, but, between और एक्सेप्ट। ये क्वेश्चन कई बार आया है। जब भी आप ये शब्द लिखते हैं ना तो इनके बगल में जो भी जो भी प्रोनाउन लिखा जाता है वो हमेशा हमेशा ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन होता है। और इसी वजह से आप देखोगे लेट हिम बोलते हैं, लाइक हिम बोलते हैं, but him, between him, except him, कभी भी इनके बगल में आप ही नहीं लिख सकते। हाँ, आप अगर ये लेट नहीं लिखते तो, तो ये लाइन गलत है, फिर ही हेल्प लिखना पड़ेगा आपको। लेकिन क्योंकि यहाँ पे लेट लिखा हुआ है इसीलिए यहाँ पे हिम लिखा हुआ है। तो आप ये मत सोचना कि सर सब्जेक्ट में, तो फिर सर क्या सब्जेक्ट की नहीं चलती है, लेट इतना पावरफुल है। देखिए ये वर्ड पावरफुल वर्ड है, इनको आपको अलग से पढ़ाया जा रहा है। इसका मतलब ये है कि ये इनसे अलग चीजें होती है, मतलब ये इनसे थोड़ा सा एक्सेप्शनल की तरह काम करते हैं, मतलब ये इनसे पावरफुल वर्ड है। मतलब ये दिख जाए तो फिर इनके हिसाब से नियम चलता है, और अगर ये नहीं है तो फिर इसके हिसाब से चलता है। मतलब ये छोटा हो गया, ये छोटा हो गया नियमों में और ये बड़ा हो गया। ये जो शब्द है ये बड़े हैं, फिर ये जब लिखे जाएंगे तो ये नहीं देखा जाएगा कि जो चीज लिखी जा रही है वो सब्जेक्ट में लिखी जा रही है या ऑब्जेक्ट में लिखी जा रही है। हाँ, अगर आप लेट को ऑब्जेक्ट में लिखते तो, तो ऑब्जेक्ट में हिम ही लिखते हैं वैसे भी, और लेट की वजह से भी हिम ही आना था उसमें, लेकिन क्योंकि सब्जेक्ट में लिखा तो भी फर्क नहीं पड़ा सब्जेक्ट को। लेट हटा दोगे तो ही लिखोगे, लेकिन लेट लगाओगे तो हिम लिखना पड़ेगा। इस बात को याद रखिएगा, है ना। जब लेट वगैरह let like but between except आते हैं तो इनके हिसाब से काम होता है, ये नहीं आते तो सब्जेक्ट के हिसाब से काम होता है, बहुत आसान भाषा में। क्लियर हो गया दोस्तों? चलिए बहुत बढ़िया। तो अभी तो ये सब्जेक्ट में है रखा हुआ, तो सब्जेक्ट को तो हम लास्ट में लिखते हैं, हिम लिखते हैं इस तरह से, और जब इधर की चीज इधर आती है तो उससे पहले क्या लगाते हैं अपन, बाय। समझ गए? शट द डोर में ऐसा क्यों नहीं हुआ था, बाय क्यों नहीं लगा था? अब आपके मन में वो डाउट आएगा। देखिए ये वर्ब है, लेकिन क्या सब्जेक्ट था? नहीं था। सब्जेक्ट होता तो मैं उसे लास्ट में ले जाता और उससे पहले बाय लगाता, पर क्योंकि ये नहीं था। Post the letter at once में भी वो वर्ब था, लेकिन उससे पहले सब्जेक्ट नहीं था। उससे पहले भी होता तो मैं लेकर के चले जाता। जो था उसमें लास्ट में एट वंस था और वो लास्ट में था, इसलिए लास्ट का लास्ट ही रह गया वहां के वहां। समझ गया? क्योंकि क्वेश्चन पूरा सॉल्व हो चुका था अपना। समझ में आ रही मेरी बात, मैं क्या कह रहा हूं आपसे, है ना? तो ये चीज देखिए, डाउट मत रखिएगा, एक एक करके अपने इंफॉर्मेशन को जोड़ते चले जाइए, समझ, ये जैसे लिख लीजिए, ठीक है भैया। तो ऊपर वाला हो गया। अब लर्न योर लेसन फटाफट से बता दीजिए क्या करेंगे। अब आपको दिख रहा है लर्न एक वर्ब है, इस तरफ कुछ नहीं है, अब यहीं पर है योर लेसन पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट। लर्न योर लेसन मैंने आपको ऑर्डर दिया है, हो सकता है मैंने एडवाइस दी, कुछ भी दिया हो, हम ये तो मालूम चल गया कि ये Active सेंटेंस है, इंपेरेटिव सेंटेंस है, तो शुरू हो जाएगा लेट से, इसका पैसिव लेट से शुरू होता है। <clears throat> आपको बी लगाना पड़ेगा, यहां पर ऑब्जेक्ट भरते हैं, ऑब्जेक्ट आपको दिख रहा है योर लेसन लिखोगे आप, योर लेसन, ठीक है। अब वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए, एक लौती दिख रही है और इसकी थर्ड फॉर्म होती है ये टी लगा दो लास्ट में, यहाँ पे लर्न हो गया, ठीक है। और कुछ बचा नहीं बचा, खत्म हो गया। क्लियर हो गया बात? ठीक है दोस्तों, अब जो मैं आपको समझाने वाला हूं उसको बहुत ध्यान से सुनिएगा, तो मैं उस पैटर्न को आप ही के सामने ड्रॉ करूंगा, ठीक है। देखिए हम तीन Active के पैटर्न बनाने वाले हैं, Active, Active, और यहां पर भी लिख रहा हूं मैं Active. फिर इन पर मैं आपको एग्जांपल करा दूंगा। देखिए एक ऐसा सेंटेंस मिलेगा आपको जो देयर से स्टार्ट हो रहा होगा, एक ऐसा सेंटेंस मिलेगा जो इट से स्टार्ट हो रहा होगा, और एक ऐसा सेंटेंस होगा जिसमें ना देयर होगा ना इट होगा, समझ जाइएगा वो सब्जेक्ट होगा। अब ये क्या चल रहा है, अभी ध्यान सुनिए। अगर उस सेंटेंस में देयर है तो समझ जाइए उसमें कहीं दूर टू भी होना चाहिए, इट वाले में भी टू होगा और सब्जेक्ट वाले में भी कहीं पर भी टू होगा। मतलब इनकी पहचान इस टू से है, बस इनके सामने का फर्क है, किसी में देयर है, एक में इट है और एक में दोनों ही नहीं है तो सब्जेक्ट है। क्लियर होगी बात। अब टू की कहानी क्या होती है दोस्तों, टू जब भी लिखा जाता है <coughs> उसके बगल में हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखते हैं, हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखते हैं, हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखते हैं। तो यहां तक तो दोनों में कहीं पर भी अंतर नहीं आ रहा है। और देख लो, अब भाई देयर लिखा तो ऐसा तो है नहीं कि बिना वर्ब के और उसके सेंटेंस होते हैं, तो यहां पर एक वर्ब भी होगी और वर्ब के बाद एक सब्जेक्ट लिखा होगा। यहां पर भी एक वर्ब होगा और वर्ब के बाद यहां पर नाउन होगा, है ना, नाउन या प्रोनाउन कुछ भी हो सकता है। ऐसे ही यहां पर भी एक वर्ब होगी <coughs> और इसके बाद भी यहां पर नाउन या प्रोनाउन हो सकता है। क्लियर होगी बात। इतना तो सब में आपको कॉमन दिख रहा है। अभी सब्जेक्ट लिखा है मतलब सब्जेक्ट में भी नाउन या प्रोनाउन ही होता है, ऐसा मत सोचिएगा कि ये क्या लिख दिया मैंने, ठीक है। आप ये लो, आप एक काम करो, यहाँ पर नाउन या प्रोनाउन लिख लो, इसी को सब्जेक्ट भी कहते हैं। <coughs> ये इस तरह से काम करता है, ठीक है। तो noun pronoun, noun pronoun, noun pronoun, इतना कोई दिक्कत हुई? आपने सब में देखा कि देयर है तो टू है, इट है तो टू है, ये है तो ये है, और बीच के सब कुछ सेम थे। तो सर अब और अंतर क्या आएगा इस वाले में और इन दोनों में? अंतर इसमें आ जाता है कि यहां लास्ट में आपको एक और अलग से जानकारी लिख देंगे ये, जिसे हम ऑब्जेक्ट कहेंगे, और वही यहां पर भी लिखेंगे, ठीक है। मेरे साथ इसे समझते जाइएगा ताकि बाद में दिक्कत ना आए। इतना दिख गया, बस ये Active है। अब इनका बनाना है आपको Passive, ठीक है। अब देखो मैं साथ में Passive बना रहा हूं, फिर एक अपन प्रैक्टिस कर लेंगे क्वेश्चंस की और खत्म। ये भैया है ना, इस तरह के क्वेश्चंस आपके मेंस में आपको देखने को बिल्कुल मिलेंगे, तो बस एक बार ध्यान से सुन लीजिए कैसे बनते हैं। डायरेक्ट शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चन आएंगे आपके पास देर से लेकर के। पहले में बंदो <coughs> आपको शुरू के ये दो में, जब इट से शुरू हो तो इट से लेकर के तीन चीजें और देयर से लेकर के ये तीन चीजें दिख रही हैं, एज इट इज कॉपी कर दीजिए, एज इट इज कॉपी। <coughs> लेकिन लास्ट वाले में सिर्फ आपको दो चीजों को कॉपी करना है, बस ये जो सब्जेक्ट होगा और जो वर्ब होगी। शुरू में दो चीजें लिखी होंगी, सब्जेक्ट, एक सब्जेक्ट में कुछ भी हो सकता है, किसी का नाम लिखा हो सकता है, यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, इज एम आर जो भी है, इन दोनों को बस कॉपी कर देना। यहां पर तीसरी चीज कॉपी नहीं होती है, <coughs> मतलब यहां पर तीसरी, यहां पर तीन चीजें, तीन चीजें और यहां पर सिर्फ दो चीजें कॉपी होंगी, ठीक है दोस्तों। देखिए तो मैंने आपको बताया ना, इसमें तीन चीजें कॉपी कर देना, इसमें भी तीन चीजें कॉपी कर देना, लेकिन इसमें सिर्फ शुरू की दो चीजें कॉपी करना। अब इसमें ये चीज कहां चली जाएगी जो बच गई है, जो बाकियों में नहीं बची थी, बाकी तो हमने कॉपी कॉपी कर दिया तीन तीन चीजें, ठीक है। अब क्या करना, ध्यान सुनिए, आप पैसिव में इस टू को नीचे खींचेंगे तो टू को टू ही लिखेंगे और टू के साथ बी लगाएंगे। इस टू को भी नीचे खींचेंगे, टू को वैसे का वैसा लिखेंगे और बी लगाएंगे। इस टू को भी नीचे खींचेंगे, टू को टू लिखेंगे और उसके साथ बी लगाएंगे। ये पैसिव की पहचान होगी, टू बी, ठीक है। अब क्योंकि पैसिव की पहचान होती है वर्ब की थर्ड फॉर्म से भी, तो भैया ये वर्ब दिख रही है यहाँ पे, भाई ये तो टू को इस्तेमाल कर लिया, बी लगा दिया, इसी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को खींचना और वर्ब की थर्ड फॉर्म बना देना, इसको फिर से खींचना और वर्ब की थर्ड फॉर्म बना देना, इसको भी खींचना और वर्ब की थर्ड फॉर्म बना देना। तो ऊपर वाला तो बन गया, ऊपर वाला तो बन गया, अब बचे लास्ट के ये दो। इनमें भी क्या बचा हुआ है आपको दिख रहा है, लास्ट में दो में यहाँ पे ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बचे हुए हैं, ये इनका क्या करना है, बाकी तो सब कुछ सेम था। दोनों में ही आपको इन ऑब्जेक्ट को उठाना है और पैसिव में ठीक टू से पहले रख देना। यहां, यहां पर भी उठाओगे ठीक टू से पहले रखोगे यहां, ठीक है। लेकिन इन दोनों में अंतर कैसे करेंगे अगर सेम सेम जा रहा है तो? तो जो इट वाला रहता है उसमें ऑब्जेक्ट अकेला नहीं आता है, ऑब्जेक्ट जब आता है तो उसके साथ फॉर आता है और यही फॉर सब्जेक्ट वाले में नहीं आता है। बात समझ में आई? मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, ऑब्जेक्ट दोनों में ही अपन ने टू से पहले रखा, लेकिन इट रहेगा सामने तो फॉर लगाना, इट नहीं है तो फॉर नहीं लगाना। अब आपने देखा पूरा बन चुका है सर, इसका तो, इसका तो पूरा कंप्लीट हो गया। अब इसमें एक चीज बच गई, देख रहे हो, एक एक करके एक एक चीज बचती चली आएगी। इसमें सिर्फ एक चीज बची थी, अब इसको कहां रखेंगे? तो भैया इसको ले जाना है आपको लास्ट में, क्योंकि ये देखो ये एक नाउन या प्रोनाउन कुछ भी हो सकता है, सब्जेक्ट हो सकता है, कुछ भी है। आप यहां लाएंगे और उससे पहले ही बस इसी में बाय लगाएंगे, खत्म कहानी। क्लियर हुआ दोस्तों, है ना? आपसे मैं उम्मीद ये कर रहा हूं कि आप इसे एक बार और देख लेना अगर कहीं रह गया है तो, क्योंकि मैंने समझा दिया है। अब आते हैं सीधे इसके क्वेश्चंस पर, ठीक है। चलिए क्वेश्चंस करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो मैंने आपके सामने तीन तरह के क्वेश्चन लिखे हुए हैं, है ना। ये सारे आपने देखे हुए हैं, मेंस लेवल के क्वेश्चंस हैं। जैसे मैंने आपसे कहा था, वादा किया था बेसिक्स टू हाई जाएंगे, तो ये मेंस लेवल पे आते हैं। आपको क्या करना है, पहले वीडियो को रोकना है और आराम से इनको एक बार करके देखिए, ठीक है। चलिए अब मैं कर रहा हूं इनको, आपने होप सो कर लिया होगा वीडियो रोक करके। पहला पैटर्न किस पर आधारित है? आपको दिख रहा है देयर से स्टार्ट हुआ, टू पे गया है, और टू अगर लिखा हुआ है तो टू के बगल में ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, यही पढ़ाया था। और ये यहाँ पे वर्ब है और यहाँ पर ये कोई भी सब्जेक्ट हो सकता था, मैंने आपसे कहा था इतनी चीजें थी। क्या कहा था? तीन चीजें कॉपी कर देना, तो एज इट इज यानी कि क्या क्या उत्तर आएगा, देयर इज नथिंग, ये तो आपने कॉपी कर दिया, आप पैसिव बना रहे हो, ठीक है। अब क्या करना था, मैंने बताया था टू को उतारना, टू के बगल में बी लगाना और वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए तो इसी से को नीचे खींचोगे और वर्ब की थर्ड फॉर्म बनाओगे तो क्या लिखोगे, सैड बन गया ये, there is nothing to be said. Clear होगी बात, ये इसका पैसिव था। चलिए अब इसका पैसिव बना लीजिए फटाफट से। अगेन मैंने कहा था आपसे बिल्कुल तीन चीजें कॉपी, ये देखो टू तक तो कॉपी करते चले आना है, इसमें भी टू तक कॉपी किया है आपने पूरा, इसमें भी टू तक कॉपी कर लो। इट इज टाइम, कॉपी कर लिया। अब टू को उतारेंगे, ठीक है, तो टू बी लिखेंगे, टू बी। अब आपको दिख रहा है टू के बगल में ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी, इसको खींच करके वर्ब की थर्ड फॉर्म बनाएंगे तो प्रिपेयर को लिख लोगे आप प्रिपेयर्ड, ये भी आपने सॉल्व कर लिया। अब आपको दिख रहा है यहाँ पे ये चीज ऑब्जेक्ट है, मैंने बताया था अभी थोड़ी देर पहले। और इसमें भी देखो जरा, यहाँ पे ये देखो, ये दिख रहा है आपको, ये सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट इससे स्टार्ट होगा तो ये वर्ब है, और फिर ये नाउन या प्रोनाउन कुछ आ सकता था, जैसे कि अभी नाउन लिखा हुआ है। इसमें सिर्फ दो चीजें कॉपी करते हैं अपन, तो अपन लिख लेते हैं अमन लाइक्स, ठीक है। अंकित को तो मालूम है ना, अपन ने लास्ट में भेज दिया था, मैंने कहा था इसको लास्ट में कर देना, उससे पहले बाय लगा देना। टू को तो मैंने आपको पहले ही बताया, टू खींचो और उसके बगल में बी लगाओ ही लगाओ। टू के बगल में जो वर्ब लिखी होती है फर्स्ट फॉर्म होती है, इसे थर्ड बनाना है तो नीचे खींचा और लिख दिया स्टार्टेड, ठीक है। ये फिर से बच गया, ये ऑब्जेक्ट है, याद है, ये ऑब्जेक्ट है। और ऑब्जेक्ट को उठा के कहाँ रखने के लिए कहा है, कहाँ रखने के लिए कहा है, टू के ठीक पहले, यही बोला था मैंने उस समय भी। तो यहां लेकर के आओगे तो लिख दोगे the show, उठा के रख दिया यहाँ पे। इसको लेकर के आओगे तो लिखोगे क्या, पूरा है ये, है ना, for C G L tier two, मैं ऐसे लिख रहा हूं, for C G L tier two. अब दिक्कत क्या थी इनमें और इसमें अंतर क्या था कि जब आप इट वाले को लेकर के आओगे तो उससे पहले फॉर लगाओगे। अब बाय चांस इसमें फॉर पहले से लगा हुआ था, इसलिए एक्स्ट्रा लगाने की जरूरत नहीं है। सपोज ये फॉर यहां पे नहीं होता तो आप ये फॉर लगाते। क्लियर हो रही मेरी बात? ये फॉर यहां नहीं होता तो अपन फॉर लगाते, लेकिन लगा हुआ है तो लगाने की जरूरत नहीं है। तो आप देख रहे हो सारे के सारे बन गए। क्लियर है, सब बन गए। इसका आंसर क्या बना, it is time for CGL tier two to be prepared. और इसका क्या बना, Aman likes the show to be started by Ankit. Clear होगी बात दोस्तों? ठीक है दोस्तों, अब देखिए अगला कॉन्सेप्ट अपने पास ये है, है ना। फिर से देखिए Active कैसा मिलेगा। अब इस बार सब्जेक्ट लिखा होगा और इसकी पहचान ये वर्ब मैंने बीच में लिखी है, इन पर ध्यान दीजिए। कभी भी आप सेंटेंस पढ़ो सब्जेक्ट में आप इसमें टू नहीं होगा, है ना, इसमें दैट होगा दोस्तों, याद रखो। अब ये सब्जेक्ट के बाद सीधे दैट की कहानी है, लेकिन इसमें सब्जेक्ट और दैट से नहीं पहचानोगे आप, आप इनसे पहचानोगे। अगर आपको बिलीव लिखा मिल जाए, find, claim, consider, know, report, say, think, इनमें से कोई भी मिला लिखा मिल जाए आपको, ये वर्ब होंगी, तो समझ जाइए आपको पैसिव कैसे बनाना मैं बता रहा हूं। आप स्टार्ट ही करोगे इट इज से। कहां से स्टार्ट करोगे? जैसे ही आपको ये वर्ब दिख जाए, देखिए ध्यान सुनिए, ये वर्ब जैसे ही दिख जाए, ये Active, ये सारे मेंस के क्वेश्चन है दोस्तों, मेंस में आते ही आते हैं, इसलिए बहुत ध्यान सुनिए। ये सारे जैसे दिखेंगे, आपने इट इज लिखा, इट इज लिखने के बाद आपको मालूम ना पैसिव की पहचान क्या होती है, वर्ब की थर्ड फॉर्म कहां से लाओगे? जिस वर्ब को देख करके आपने ये पहचाना कि इस पैसिव की स्टार्टिंग होगी इट इज से, उसी वर्ब को खींच करके वर्ब की थर्ड फॉर्म बनाओगे आप। सपोज करो कि आपको बिलीव लिखा मिल गया, तो उसी बिलीव को यहां पर क्या लिख दोगे, बिलीव्ड। क्लियर हो गया बात? अब क्या करना है, इसके बाद दैट के बाद से सारा कुछ कॉपी कर देना जितना भी लिखा होगा। क्लियर हो गया? एग्जाम्पल ग्रुप में नीचे देखो, पीपल बिलीव दैट, ये दिख रहा है, ये सब्जेक्ट है, ये बिलीव आ गई अपनी ये वाली लाइन, ठीक है, फिर दैट लिखा हुआ है। अपने को क्या करना है, इसका पैसिव बनाना है, तो क्या करोगे आप, पीपल वीपल अब गया, अब सीधे लिखना है इट इज, और फिर अब वर्ब की थर्ड फॉर्म, इसी बिलीव को क्या लिख दोगे, बिलीव्ड, और दैट के बाद से सारा कुछ कॉपी बन गया। यानी कि अगर ये क्वेश्चन था कि people believe that every child is born with different abilities, तो इसका पैसिव क्या हो जाएगा, it is believed that every child is born with different abilities. इतना इजी था ये, समझ गया। बस एक बार किसी का सुना हुआ तो हो तब तो उसे बने ही है, तो ये बहुत इजी था। चलिए फटाफट से चलते हैं अगले कॉन्सेप्ट की तरफ, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, तो आपके सामने मैंने कुछ वर्ड्स लिखे हैं, इनको आपको अपने पास रखना है और लर्न करना है। क्या बताया मैंने, ध्यान से देखिए। प्लीज्ड वर्ड, सपोज करो कि प्लीज्ड लिखा हुआ है कहीं, है ना। मैंने आपसे कहा था ना एक लाइन बड़ी प्यारी सी कि कभी-कभी सिर्फ बाय के दम पर मत रहिएगा कि पैसे पहचान लोगे आप, आपको इन पे भी पहचानने को मिलेगा, एट पे भी मिलेगा, विद भी रखना है और टू भी रखना है, इनसे भी पहचाना जाता है। तो यही वो लाइन लिखी हुई है। आप ये वर्ड देखो प्लीज्ड, ऐसे तो आप कई बार सेंटेंस में से देखते हो, अगर ये अकेला लिखा होगा तभी ये Active है, अगर इसको पैसिव में जाना होगा तो प्लीज्ड विद लिखा होगा। तो जब क्वेश्चन में प्लीज्ड विद लिखा हो तो आप आसानी से पहचान जाएंगे कि वो पैसिव है, और जब सिर्फ प्लीज्ड लिखा होगा तो आप समझ जाएंगे कि वो Active है। इसी तरह से अमेज्ड, अमेज्ड अगर अकेला लिखा है तो वो Active है, लेकिन अमेज्ड के साथ अगर एट लिखा होगा तो समझ जाइएगा कि आप पैसिव में हैं। समझ गए क्या समझाना चाह रहा हूं कि अब सिर्फ बाय के दम पर नहीं होगा, ये है मीन्स लेवल जो आपको पता होना चाहिए। टू, यहां देखिए नोन, नोन वैसे अकेला भी रहता है, लेकिन अगर नोन के साथ टू लगा हुआ है, नोन टू लिखा हुआ है तो पैसिव में हो, टू नहीं लगा हुआ है तो Active में हो। अब यहां पर देखो इंटरेस्टेड, इंटरेस्टेड अकेला लिखा हुआ है तो Active में हो, पैसिव में होने के लिए इंटरेस्टेड, इंटरेस्टेड के साथ क्या लगा होगा, इन। क्लियर हो गई बात? तो इसको अच्छे से नोट कर लो आप, ठीक है। चलो चलते हैं फटाफट से तीन क्वेश्चन करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये रहे अपने लास्ट तीन क्वेश्चंस, है ना। तो पहले फटाफट से इन वीडियो को रोक करके एक बार सॉल्व करो, क्योंकि ये वाकई सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि मुझे लगता है कि अगर आप ये कर पाए तो समझ जाइए आपका Active Passive बहुत अच्छा है, और अगर आपसे ये नहीं बनता है मतलब आपको जरूरत है, तो मैं चाहूंगा कि आप एक वीडियो वापस से देख करके आइए, क्योंकि अब ऐसा कुछ भी नहीं है जिसमें बताया गया ना हो, ठीक है। तो बिल्कुल ट्राई करो एक बार, ठीक है। तो मैं अभी रुका हुआ हूं, अब चलिए अब मैं इसे बता रहा हूं, होप सो आपने इसे रोक करके ईमानदारी के साथ अपना काम किया होगा। चलिए भाई स्टार्ट करते हैं। अब इसे कहां से सॉल्व करें और क्या चीज समझ में आए, इसलिए मैंने हमेशा कहा है जब भी आपको समझ में नहीं आया ना, हमेशा ढूंढ के रख लो वर्ब। यहां से यहां तक सिर्फ एक ही ईडी दिख रहा है, यही है वर्ब। अब ईडी लगा है तो, और अब इसमें एच तो लिखा नहीं, एच, एच होता बगल में तो ये वर्ब की थर्ड फॉर्म होती, एच वर्ड नहीं है मतलब ये वर्ब की सेकंड फॉर्म है, सेकंड फॉर्म है। और दूसरी बात इसमें बाय वगैरह भी नहीं दिख रहा है, तो अब मैं, मुझे मालूम है कि जब डिड और वर्ब की सेकंड फॉर्म होता है, Active होता है, नीचे पैसिव में जाते हैं तो वॉज या फिर वर ऑप्शन खुलता है। तो भैया ईडी है तो हमें मालूम है। अब क्या क्या चीज इधर उधर होगी पहले वो भी देख लो। ये पूरा सब्जेक्ट है, ये द टीचर्स एस लगा हुआ, ये आपका ऑब्जेक्ट है। भाई द टीचर्स उठ करके सामने आ जाएंगे, ठीक, और ये पूरा उठ करके उधर चला जाएगा, यानी कि his result of final year examination. Clear है? <clears throat> ये पूरा उधर चला गया। अब ये जो है ये हमें ऑप्शन दे देगा वॉज या फिर वर का। अब यहाँ पे द टीचर्स है तो आंसर वर हो जाएगा। ये कितने कर पाए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही थी। अगर आप कहीं खो गए तो गए काम से। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज थी जो मैंने याद रखी थी। क्या ये आपको याद थी? अगर नहीं थी तो समझ जाइए आपको ये वीडियो वापस से देखना है, वापस से समझना है चीजों को, है ना, अपने पास से उन्हें जाने मत दीजिए। तो ये वर आ गया, चलो ठीक है, तो वर लगा दिया हमने। अब क्योंकि पैसिव में हम हैं तो हमें तो वर्ब की थर्ड फॉर्म से मतलब होता है। अब वर्ब की थर्ड फॉर्म से कहां से लाएं? तो भैया यही एक वर्ब बची थी, इसी को तो खींच करके सरप्राइज्ड वापस से लिखूंगा सरप्राइज, क्योंकि वही सेकंड फॉर्म होती है सरप्राइज और वही थर्ड होती है। इतना क्लियर हो गया आपके। लेकिन अब अमूमन तो हम बाय लगा देते हैं और ऑप्शन में आपको मिलेगा। क्लियर है? ये भी इनमें आप में से जितने लोगों ने गलती की होगी आप वो भी समझ चुके होंगे कि मैं क्या समझाना चाह रहा हूं आपको। अब सरप्राइज्ड के साथ क्या लगता है, थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया हुआ है। सरप्राइज्ड के साथ बाय नहीं लगता, सरप्राइज्ड विद होता है। समझ में आई मेरी बात, है ना? तो ये यहां पर ध्यान देना था। कई लोग सरप्राइज्ड बाय करते हुए चुपचाप निकल जाते हैं। दोस्तों देखो यही होता पूरा जानने के बाद। क्लियर है गाइस? ठीक है रोहित? देखिए तो अब हमने यहां पर तो सरप्राइज लगा के रखा हुआ है। अब सरप्राइज लग गया है तो अब हम ज्यादातर क्या करते हैं, यहां पर बाय लगा देते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। और याद रखो बिल्कुल आपको ये ऐसा लिखा मिलेगा। अब देखो इसमें कोई गलती लग रही है आपको, पढ़ के देख लो। कई लोग पढ़ पढ़ के जो जमाते हैं, the teachers were surprised by his result of, ये तो कोई सही लग रहा पढ़ने में, और एक ऑप्शन होगा आपके पास। अब ये आपका नॉलेज है और आपकी लर्निंग है कि आपको याद रह गया कि सरप्राइज के साथ बाय नहीं लगता है, इसके साथ हमेशा लगता है एट। हमेशा याद रखो आपको ऐसा लिख के मिलेगा, option A surprised by, option B surprised with, option C surprised at. समझ गए? अब आप कंफ्यूज रहोगे कि इसमें सही कौन सा है। और ज्यादातर लोग इसे सरप्राइज्ड विद लगा के आते हैं या फिर सरप्राइज्ड बाय लगा के आते हैं। एट बहुत लोग को, कम लोग को याद रहता है, जिन्होंने वाकई पढ़ा होता है उन्हीं को याद होता है। क्लियर हो गई बात? तो इसमें एट सही है। अब ये देखो आपको कहां लग रहा है कि इसमें बाय है और आप बाय से पहचान रहे हो, आप इसे एट से पहचान रहे हो भैया, आपने एट से पहचाना कि ये पैसिव है। मान लो यही क्वेश्चन देता तो आपको ये बनाना पड़ता। चलिए अगला क्वेश्चन हमारे पास, the new task interest the students. अब इसे कैसे करा होगा आपने, यहां पर आपको एस दिख रहा है, यही एक वर्ब है इसमें, और जब एस रहता है, एस या ई एस रहता है तो नीचे क्या ऑप्शन खुलते हैं, इज, एम और आर। इतना क्लियर है? ये वर्ब से ये द पूरा न्यू टास्क ये पूरा सब्जेक्ट है, इस तरफ ये द स्टूडेंट्स पूरा ऑब्जेक्ट है, तो ये उठ करके आगे आ जाएंगे।
द स्टूडेंट्स यहाँ आ गए भैया। अब ये है भैया प्लूरल, तो आंसर आर ही लगा होगा। आप में से जितनों ने ये किया है वेल डन, आपने समझ लिया है क्या करना होता है। और ये द न्यू टास्क उठ करके आखिरी में चला जाएगा, द न्यू टास्क। क्लियर है दोस्तों? अब क्या बचा भैया, हमें वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए ही होती है, तो इंटरेस्टेड लिख दोगे, इंटरेस्टेड, लेकिन इंटरेस्टेड लिखा है, अब इसके साथ फिर से क्या लगेगा, इंटरेस्टेड बाय विद एट क्या लगता है, तो इंटरेस्टेड के साथ हमेशा इन लगता है, ना बाय आएगा ना विद आएगा ना एट आएगा। क्लियर हो रही है बात दोस्तों, मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं। इस बार आपने इन से पहचाना, यही कह रहा था। अब देखो यहाँ पे दोनों में अंतर दिख रहा है, इंटरेस्ट लिखा है चुपचाप, इन नहीं है तो ये Active है, इन लगा दोगे तो ये Passive है। क्लियर हुई बात? चलिए अब लास्ट क्वेश्चन हमारे पास, her father annoyed her friends. ED वाला वर्ड ही तो वर्ब होगा और ईडी लगा तो ये सेकंड होगा, क्योंकि एच वर्ड नहीं है तो सेकंड ही हो गया। ईडी रहता तो हमारे पास दो ऑप्शन आते हैं, वॉज या फिर वर्क है। ये वर्ब है, इस तरफ ये ऑब्जेक्ट है, इस तरफ ये सब्जेक्ट है। हर फादर उठ करके लास्ट में चले जाएंगे और हर फ्रेंड्स उठ करके सामने चले आएगा। ठीक है, फ्रेंड्स है, प्लूरल है, आंसर वर में होगा, वॉज में नहीं। ठीक है, अब हमें वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए तो एनॉयड को एनॉयड लिख दोगे, एनॉयड ही लिख दोगे, लेकिन क्या बाय लगा दोगे। अब देखो यही कितना अच्छा लगता है पढ़ने में, her friends were annoyed by her father, है ना, विद बहुत अच्छा लगता है, सब पढ़ने में अच्छा लगता है, लेकिन आपको सब अच्छा नहीं लगना, आपको सही लगना है, सही क्या चीज है इसमें। तो एनॉयड के साथ मैंने आपको पढ़ाया है, विद आता है, ना कि बाय आता है, ना ही इन आएगा, ना ही एट आएगा। क्लियर होगी बात? ये सारे चार ऑप्शन बन के आएंगे वहां पर। चार ऑप्शन में आपको एक चुनना होगा जिसमें विद लगा होगा। इंटरेस्टेड लिखा है तो उसमें इन लगा होना चाहिए, अगर सरप्राइज है तो उसमें ऐड होना चाहिए। तो जो वर्ड्स मैंने लिस्ट दी है आपको बिल्कुल लर्न कर लेना मेंस में, और आजकल तो प्री में भी ऐसे क्वेश्चंस आने को और देखने को मिल रहे हैं। क्लियर है गाइस? तो होप सो कि आपको ये टॉपिक पूरा अच्छा समझ में आया होगा, है ना, मैं उम्मीद ऐसी करता हूं। फिर भी इनकेस कोई डाउट आपके पास रह जाए तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में जा करके वहां पे अपने क्वेश्चंस लिख सकते हैं, है ना। मैं उन्हें जैसे ही देखूंगा तो मैं पक्का उन पर कोई वीडियो बना करके, अगर मेरे पास अच्छे खासे डाउट इकट्ठा हो जाते हैं वहां पर, तो मैं उन पर भी एक वीडियो बना करके आपके सामने लाऊंगा। आपको सिर्फ इतना करना है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। चलिए इसी के साथ नववर्ष की ढेर सारी शुभकामनाएं, आपका भविष्य शुभ हो। Thank you.